देखिए तो जो है विशाखा आनंद वो तो डीयू से है, राइट। तो हम लोग जब इंटरनेशनल रिलेशंस की बात करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय जब हम संबंधों की बात करते हैं, उसके इतिहास की बात करते हैं, when we talk about the history of international relation, history of international relation is very old. History जो है इंटरनेशनल रिलेशन का वो बहुत ओल्ड है। और डीयू के रीडिंग में पढ़ाया जाता है कि जो आपका आईआर है वो अफ्रीका में शुरू हुआ। मे बी विशाखा ने पढ़ा होगा सेमेस्टर वन में, जो थ्योरीज इन इंटरनेशनल रिलेशन करके पेपर है नवनीता मैम का, उसमें उसमें एक रीडिंग आता है, तो उसमें पढ़ना होता है, बिपिन तिवारी सर पढ़ाते हैं और नवनीता मैम उसको पढ़ाती हैं। बट हम लोग डीयू और जेएनयू के रीडिंग से अलग होकर जो हम लोगों के एग्जाम पर्सपेक्टिव के लिए इंपॉर्टेंट है उसको हम लोग ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे। तो इंटरनेशनल रिलेशंस होता क्या है? In very simple word, international relation is the relation between the two और मोर नेशन। दो या दो से जो अधिक नेशन होते हैं, जो देश होते हैं, उनके बीच में जो संबंध होते हैं उसको हम इंटरनेशनल रिलेशन कहते हैं। अब दूसरा क्वेश्चन तो ये आता है कि आखिर हमें इंटरनेशनल रिलेशंस की आवश्यकता क्यों पड़ती है? तो इंटरनेशनल रिलेशन की आवश्यकता समझने के लिए आपको एरिस्टोटल में जाना होगा। अगर आपने एरिस्टोटल को पढ़ा होगा तो एरिस्टोटल कहते हैं कि जो इंसान होता है अपने आप में सेल्फ सफिशिएंट नहीं होता है। इंसान का जो नीड है वो खुद पूरा नहीं कर सकता। क्योंकि इंसान अपना नीड पूरा नहीं कर सकता तो वो फैमिली जो है बनाता है। फैमिली से भी उसकी सभी नीड्स पूरी नहीं हो पाती, तो इसीलिए इंसान जो है विलेजेस बनाता है। विलेजेस कुछ नीड्स को पूरा कर देता है, फैमिली कुछ नीड्स को पूरा कर देती है, लेकिन फिर भी इंसान के सभी के सभी जो नीड्स होते हैं, जरूरतें होती हैं, वो एक विलेज भी पूरा नहीं कर पाता। Therefore the human beings they make state, इसलिए वो राज्य का निर्माण करते हैं। और इसीलिए राज्य को एरिस्टोटल कहता है कि राज्य जो है एसोसिएशन ऑफ एसोसिएशंस है, बहुत सारे संगठनों का भी संगठन है। It is you know a kind of highest association which you can find in any political authority. तो इसी तरह से जैसे एरिस्टोटल कहता है कि एक इंडिविजुअल सेल्फ सफिशिएंट नहीं है, उसी तरह से एक कंट्री भी सेल्फ सफिशिएंट नहीं है। एक कंट्री अपने आप से सब कुछ नहीं कर सकता। एक कंट्री के पास सबके सब रिसोर्सेस नहीं होते। क्या इंडिया के पास क्रूड ऑयल है? इंडिया के पास क्रूड ऑयल नहीं है, तो इंडिया जो है इंपोर्ट करता है। हमारे पास जो है मेडिकल जो फैसिलिटीज है वो हमारे पास बेहतर है, तो हम उसको, हम अपने दवाइयों को चाइना में एक्सपोर्ट करते हैं, हम अपने दवाइयों को इनफैक्ट अमेरिका तक में एक्सपोर्ट करते हैं। तो हमारे पास जो बेहतर है हम दूसरों को देते हैं, और जो हमारे पास नहीं है वो दूसरों से लेना पड़ता है, क्योंकि हम सेल्फ सफिशिएंट नहीं है।
और इसीलिए हमें इंटरनेशनल रिलेशन की जरूरत पड़ती है। अगर हर एक कंट्री अपने आप में ही सब कुछ कर लेता, सेल्फ सफिशिएंट हो ही जाता, तो आपस में दोस्ती करने की जरूरत ही क्या पड़ती। तो इसीलिए क्योंकि हम सेल्फ सफिशिएंट नहीं है, हमें इंटरनेशनल रिलेशन की जरूरत पड़ती है, हर एक नेशन को एक दूसरे की जरूरत पड़ती है। तो सबसे पहला तो ये पॉइंट आपको समझना है। दूसरा पॉइंट आपको ये समझना है कि इंटरनेशनल रिलेशन की शुरुआत तब होगी जब मॉडर्न नेशन स्टेट की शुरुआत होगी। मॉडर्न नेशन स्टेट की शुरुआत होगी। अब मॉडर्न नेशन स्टेट और बाकी जो पहले पॉलिटिकल अथॉरिटीज थे उनमें क्या डिफरेंस है? पहले बड़े-बड़े किंगडम्स हुआ करते थे जिसको साम्राज्य कहते हैं, और आज मॉडर्न नेशन स्टेट है। तो मॉडर्न नेशन स्टेट और पुराने साम्राज्यों में, अंपायर्स में, किंगडम्स में क्या डिफरेंस है? तो जो मॉडर्न नेशन स्टेट है ना, इसमें सोवरेनिटी होती है, और दूसरा जो है ना, हम लोग नॉन इंटरवेंशन का पॉलिसी को फॉलो करते हैं। नॉन इंटरवेंशन, इसका मतलब आज नेपाल एक मॉडर्न नेशन स्टेट है, तो आज नेपाल को अगर इंडिया का मन किया या चाइना का, तो ऐसा नहीं कि इंडिया जाकर जीत जाएगा नेपाल को, इंडिया हरा देगा, उस पर वही शासन करने लगेगा, या चाइना आज भूटान को जो है पूरा का पूरा हथिया लेगा। नहीं, हम ऐसा नहीं करते। हम एक दूसरे के सोवरेनिटी, संप्रभुता को जो है उसका रिस्पेक्ट करते हैं। और दूसरा बात यह है कि हम दूसरे के इंटरनल अफेयर्स में कम से कम जो है वो उसको इन्फ्लुएंस करने का कोशिश करते हैं, हस्तक्षेप करने का कोशिश करते हैं। पर पहले ऐसा नहीं हुआ करता था। पहले नेपोलियन ने फ्रांस से शुरू किया और कहां तक जीत गया, अंग्रेजों ने कैसे किया आपको पता होगा। तो पहले एक साम्राज्य होता था, दूसरे साम्राज्य को अपने में मिला लेता था। तो जो टेरिटोरियल इंटीग्रिटी की भावना थी कि एक नेशन स्टेट का टेरिटरी जो है वो पायस होता है, उसकी सैंक्टिटी होती है, वो पवित्र होता है, हमें उसे कब्जा नहीं करना चाहिए, ये था ही नहीं, ये चेतना ही नहीं थी। पर जब से ये चेतना डेवलप हुई तब से मॉडर्न नेशन स्टेट का शुरुआत हुआ, और जब से मॉडर्न नेशन स्टेट का शुरुआत हुआ तब से इंटरनेशनल रिलेशंस का शुरुआत हुआ। आप अगर ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के आइलैंड्स देखेंगे तो आसपास में बहुत सारे बहुत छोटे-छोटे कंट्रीज हैं, नाउरू है, पलाव है, बहुत सारा कंट्रीज है। ऑस्ट्रेलिया चाहे ना तो ऐसे चुटकी बजाए तो उसको कब्जा कर ले, और मे बी आज के 200 साल पहले ऐसा कर सकता था। पर आज मॉडर्न नेशन स्टेट का जो कॉन्सेप्ट है वो काफी ज्यादा कॉन्क्रीट हो गया है। आज हम एक दूसरे के टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को रिस्पेक्ट करने की कोशिश करते हैं। हम ऐसा नहीं सोचते कि अच्छा कल इस पे कब्जा कर लेंगे। हाँ, अभी भी कॉन्फ्लिक्ट है, ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूं कि संघर्ष खत्म हो गए हैं, कॉन्फ्लिक्ट है, लेकिन ये आइडिया जो है ये धीरे-धीरे कॉन्क्रीट बनता जा रहा है।
लेकिन ये आइडिया सबसे पहली बार आया कब? मॉडर्न नेशन स्टेट जो है सबसे पहली बार इनको रिकॉग्नाइज कब किया गया, कब बोला गया कि हाँ मॉडर्न नेशन स्टेट सोवरेन होते हैं और उनका जो है टेरिटोरियल इंटीग्रिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपने सुना होगा एक ट्रीटी ऑफ वेस्टफीलिया होता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ये भी ट्रीटी ऑफ वेस्टफीलिया। तो जो वेस्टफीलिया की संधि है, कब होती है वेस्ट, वेस्ट वेस्टफीलिया की संधि? In which year it was done? 1648 में, है ना। तो जो वेस्टफीलिया की संधि होती है, ये सबसे पहला काम तो ये करता है कि एक थर्टी इयर्स वार हो रहा होता है, तीस वर्षीय युद्ध हो रहा होता है। तो उस थर्टी इयर्स वार को जो है, थर्टी इयर्स वार को ये समाप्त करता है, ओके। और उसके बाद दूसरा ये काम करता है कि सोवरेनिटी को और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को रिकॉग्नाइज करता है। यहीं से सोवरेनिटी, टेरिटोरियलिटी का जो है रिकॉग्निशन प्राप्त होता है कंट्रीज को। और माना तो यही जाता है कि जो मॉडर्न नेशन स्टेट है उनका जन्म यहीं से होता है, मॉडर्न नेशन स्टेट की नींव यहीं रख दी जाती है। लेकिन इस ट्रीटी के बावजूद भी इस ट्रीटी को फॉलो नहीं किया गया है अच्छे से। आप अगर देखिएगा, इसके बाद ही नेपोलियन आया, नेपोलियन ने पूरे यूरोप को जीत लिया, है ना। तो बहुत सारी घटनाएं हुई, ऐसी घटनाएं जिसमें लोगों ने इस ट्रीटी को नहीं माना, लेकिन सबसे पहली बार लोगों ने ये स्वीकार किया था कि हमारे लिए सोवरेनिटी और नॉन इंटरवेंशन या फिर टेरिटोरियल इंटीग्रिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये चीज सबको समझ में आ गया। तो यहाँ से मॉडर्न नेशन स्टेट का जन्म होता है, ध्यान में रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। अगर हम आईआर की बात करें तो आईआर जो है ना, ये बहुत यंग डिसिप्लिन है। यंग डिसिप्लिन, देखिए हम लोग किसी भी विषय को दो रूप में समझने की कोशिश करते हैं। एक तो वो विषय समाज में कब से था, और दूसरा ये विषय को हमने पढ़ना कब से शुरू किया, अध्ययन करना कब से शुरू किया। तो एक विषय जो होता है ना, एक विषय को हम लोग आर्ट कह सकते हैं। Any subject is an art as well as a discipline, any subject I am talking about. आप पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन उतना ही पुराना है जितना पुराना हमारा समाज है, क्योंकि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से हम लोग सोसाइटी के अफेयर्स को मैनेज करते हैं, और हम लोग सोसाइटी के अफेयर्स को तब से मैनेज करते आ रहे हैं जब से समाज जो है वो आया होगा एग्जिस्टेंस में। तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन एक आर्ट के तौर पर, एक कला के तौर पर उतना ही पुराना है जितना पुराना हमारा समाज है, मानव समाज है। लेकिन अगर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की अगर हम एज अ डिसिप्लिन बात करें तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की शुरुआत हम कब से मानते हैं? Who is called the father of public administration? Woodrow Wilson. Woodrow Wilson ने एक आर्टिकल लिखा था द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन 1887 में, 1887 में। और यही वुड्रो विल्सन, मैं इसकी चर्चा इसलिए कर रहा हूं।
क्योंकि ये जो वुड्रो विल्सन है ये इंटरनेशनल रिलेशन के भी स्थापना में, इसको एक डिसिप्लिन बनाने में इनका बहुत अहम योगदान रहा है। तो वुड्रो विल्सन जो है उनको फादर ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन भी कहा जाता है। 1887 में उन्होंने एक आर्टिकल लिखा द स्टडी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, और उस समय से जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन है एक डिसिप्लिन, एक विषय के रूप में उभरा। लेकिन क्या अठारह सौ सतासी से पहले था ही नहीं पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन? बिल्कुल गलत बात है, बिल्कुल था, लेकिन हम उसे एक विषय के तौर पर नहीं पढ़ते थे। क्या इंटरनेशनल रिलेशन 1919 से पहले था ही नहीं? 1919 में एज अ डिसिप्लिन इसकी नींव रखी गई। और क्यों नींव रखी गई मैं इसका कारण भी आपको बताऊंगा। लेकिन क्या 1919 से पहले क्या राज्यों के बीच में संबंध नहीं बनते थे? तो कौटिल्य फिर किसकी बात कर रहे हैं? हमारे यहाँ जो कौटिल्य है वो किसकी बात कर रहे हैं? जिया बरानी किसकी बात करते हैं? फिर मैकियावेली किसकी बात करते हैं? या थूसीडिडस जो है वो किसकी बात करते हैं, जो कि एंशिएंट ग्रीक थिंकर है? तो इंटरनेशनल रिलेशन भी उतना ही पुराना है जितना पुराना पॉलिटिकल कम्युनिटी है। पॉलिटिकल कम्युनिटी जो है जब एग्जिस्टेंस में आया होगा तो एक पॉलिटिकल कम्युनिटी दूसरे पॉलिटिकल कम्युनिटी के साथ जो है वो संबंध रखती होगी। वो संबंध कैसा भी हो सकता है, वो संबंध फ्रेंडली हो सकता है, वो संबंध जो है एंटागोनिज्म का हो सकता है, आपस में लड़ाई का, भेदभाव का हो सकता है, पर संबंध तो रहे होंगे। या तो खट्टे संबंध रहे होंगे या तो मीठे संबंध रहे होंगे, पर संबंध तो जरूर ही रहे। इसीलिए ऐसा मत मान के चलिएगा कि इंटरनेशनल रिलेशन 1919 से पहले तो था ही नहीं, वरना मैं थिंकर्स बताऊंगा तो आप बोलेंगे कि सर आप बड़े बेवकूफ वाले बात कर रहे हैं, आपने बताया कि इंटरनेशनल रिलेशन की शुरुआत ही 1919 में हुई और आप थिंकर बता दे रहे हैं 5000 साल पहले वाले। तो जी हाँ बिल्कुल, 5000 पहले भी इंटरनेशनल रिलेशन था एक कला के तौर पर। International relation, international politics was there as as an art, एक आर्ट के तौर पर। लेकिन एक डिसिप्लिन के तौर पर 1919 में जो है आपका जो यूनिवर्सिटी ऑफ वेल्स है, जिसकी अध्यक्षता वुड्रो विल्सन ने ही की थी, वहां पे इंटरनेशनल रिलेशन की नींव रखी जाती है। इतना समझ में आ गया? अब इंटरनेशनल रिलेशन की नींव रखी जाती है। इंटरनेशनल रिलेशन होता क्या है? तो रिलेशन अमोंग द स्टेट, जो राज्यों के बीच में, और मैं राज्य कहता हूं तो मैं देशों की बात कर रहा हूं, क्योंकि पॉलिटिकल साइंस में राज्य का मतलब झारखंड, बिहार, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल नहीं होता। पॉलिटिकल साइंस के लहजे में राज्य का मतलब होता है इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल एंड भूटान। तो क्या होता है इंटरनेशनल रिलेशन? आपस में राज्यों के बीच में रिलेशन। अब राज्यों के बीच में रिलेशन तो तभी शुरू होगा जब राज्य जो है वो एग्जिस्टेंस में आएंगे, जब राज्यों का जन्म होगा तब तो ही हम लोग राज्यों के बीच में रिलेशन देखेंगे।
अगर राज्य ही नहीं है तो काहे का उनके बीच में रिलेशन? और राज्यों का जन्म, राज्यों का इमरजेंस कैसे होता है? ट्रीटी ऑफ वेस्टफीलिया से, जो कि मैंने आपको बताया। अगला जो ट्रीटी है ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको हम बोलते हैं ट्रीटी ऑफ यूट्रेक्ट। तो ट्रीटी ऑफ यूट्रेक्ट जो है ये 1713 में साइन हुआ। 1713 में साइन होने के बाद इसने दोबारा से ये जो बात वेस्टफीलिया की ट्रीटी में कही गई थी, दोबारा से इसी बात को रीआइटरेट किया, दोबारा से कहा कि हमें टेरिटोरियल सोवरेनिटी का रिस्पेक्ट करना चाहिए। यूरोप में ये कॉन्सेप्ट को जो है सॉलिडिफाई करने का, कंक्रीट बनाने का इसने कोशिश किया ट्रीटी ऑफ यूट्रेक्ट ने। इसने कहा सबसे पहली बार इसने क्या काम किया, तो इसने थर्टी ईयर वॉर एंड किया ट्रीटी ऑफ वेस्टफीलिया ने। जिस तरह से ट्रीटी ऑफ वेस्टफीलिया ने तीस वर्षीय युद्ध का समाप्ति कर दिया, उसी तरह से जो आपका स्पेनिश वार था सक्सेशन का, उसको समाप्त कर देता है। कौन समाप्त कर देता है? ट्रीटीज ऑफ यूट्रेक्ट। और क्या कहता है कि टेरिटोरियल सोवरेनिटी जो यूरोप में है इसको हमें रिकॉग्नाइज, इसको हमें रिस्पेक्ट करना चाहिए। लेकिन उसके बाद भी काम नहीं बना। उसके बाद भी लोगों ने ये टेरिटोरियल सोवरेनिटी के अवधारणा को बार बार, बहुत बार जो है इसको नजरअंदाज करने का कोशिश किया। कैसे? तो आगे आते हैं आपके नेपोलियन साहब। नेपोलियन एम्पेरर कब बना था फ्रांस का, कौन से ईयर में? Any idea in which year Napoleon became the emperor of France? Battle of Waterloo कब हुआ था? आप सबको ये सब हिस्ट्री पता होगा थोड़ा थोड़ा, मैं मान के चल रहा हूँ। मैं थोड़ा सा मॉडर्न हिस्ट्री भी पढ़ा दूंगा आपको, क्योंकि क्वेश्चन एक दो आ जाता है इससे, no problem at all, but ये सब थोड़ा थोड़ा जानना पड़ेगा। देखिए 1799 के आसपास में, 1799 में जो है नेपोलियन जो है वो गद्दी पर बैठा, फ्रांस की गद्दी पर। और नेपोलियन उसके बाद जो है यूरोप के देशों को जीतना शुरू किया, शुरू किया, शुरू किया, बहुत सारे यूरोप के देशों को जीत गया। उस समय काफी ताकतवर एक कंट्री हुआ करता था प्रुशिया। और ये जो प्रशिया है, प्रशिया ही आज जर्मनी है। और पर्शिया के ही आपके एक देश था पर्सिया, ठीक है ना। पर्सिया किसको कहते हैं? ईरान को। ईरान का पुराना नाम था पर्सिया। तो हम पर्सिया नहीं बोल रहे हैं, हम प्रूशिया बोल रहे हैं, ध्यान में रखिएगा। तो प्रूशिया यही बाद में क्या बनता है? यही बाद में जर्मनी बनता है। I am not talking about Persia, okay, I am saying Prussia. तो जो प्रूशिया है, प्रूशिया जो बाद में जर्मनी बनता है, इस पर भी कब्जा कर लिया नेपोलियन ने। और नेपोलियन का एक बहुत बड़ा रोल होता है आज के जर्मनी को जर्मनी बनाने में, क्योंकि जो पहले आपका जर्मनी हुआ करता था आज का, वो लगभग 350 छोटे छोटे किंगडम्स में बटा हुआ था।
जैसे हम मानते हैं कि अंग्रेजों का एक बहुत बड़ा रोल रहा है इंडिया के नेशनलिज्म में, क्योंकि इंडिया भी देखिएगा तो हजारों किंगडम में छोटे छोटे किंगडम्स में बटा था। मैं अभी जेपीएससी की तैयारी कर रहा हूँ, मैंने तो झारखंड के किंगडम पढ़े तो मेरे हालत खराब हो गया। मतलब झारखंड में तीन सौ, साढ़े तीन सौ किंगडम हमको देखने को मिल जाएगा। इंपॉर्टेंट बीस पच्चीस है उनमें से जो हम लोगों को पढ़ना है जेपीएससी के लिए, झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के लिए। तो ये तो देश का हमारा हालत था। अंग्रेजों ने क्या किया कि सबको ब्रिटिश इंडिया में बना दिया, मिला दिया, सब पर कब्जा करके एक साथ ला दिया। अब इससे क्या हुआ, नेशनलिज्म का भावना उत्पन्न हुआ। यहाँ दो शब्दों की हम बात करते हैं, साथ ही साथ कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करेंगे। नेशनलिज्म, अभी डीयू के स्टूडेंट को नेशनलिज्म भी शायद से पढ़ाया जा रहा होगा। बेनेडिक्ट एंडरसन का इमेजिन्ड कम्युनिटी पूरा का पूरा बुक ही पढ़ना पड़ता है। I think Ujjwal sir पढ़ाएंगे आप लोगों को कंपेरेटिव पॉलिटिक्स में, और नसरीन मैम तो अभी स्पेक्ट्रा ऑफ कंपैरिजन पढ़ा रही होंगी। तो नेशनलिज्म और एक होता है पेट्रियोटिज्म। पेट्रियोटिज्म माने देशभक्ति। अब नेशनलिज्म और पेट्रियोटिज्म में डिफरेंस होता है। नेशनलिज्म क्या होता है? नेशनलिज्म जो है वो इंटेंजिबल ऑब्जेक्ट है। नेशनलिज्म को आप छू नहीं सकते, not possible. Nationalism जो है ना वो एक भावना है। Nationalism is an emotion. Emotion है। क्या इमोशन है? तो एक ऐसा इमोशन है जिससे एक कम्युनिटी, एक ग्रुप आपस में फील करता है कि वो लोग एक ही जैसे हैं। सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस उनके अंदर में होता है। उन लोगों के मन में ऐसा भावना होता है कि वो लोग आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, भले ही वो कभी आज तक मिले भी ना हो, लेकिन फिर भी जुड़ाव महसूस करते हैं। एग्जाम्पल देकर बताऊं, नेशनलिज्म जो है ना उसका बेसिस कुछ भी हो सकता है। एक कॉमन लैंग्वेज, एक कॉमन रिलीजन, एक कॉमन कास्ट, एक कॉमन कल्चर, एक कॉमन हिस्ट्री, कुछ भी हो सकता है। आप दिल्ली में जाते हैं ना, कोई बंगाली मिलता है आपको, if you are from Bengal, I don't know how many people are from Bengal, but if you are going to Bengal, you might have not seen that person any day in your life. लेकिन कोई बंगाली में बात कर रहा है तो मुझे बंगाली नहीं आता है, बट बोलते हैं ना, अच्छा भाई अभी बंगाल से हैं, I am also from Bengal, इस तरह से बात करते हैं। उड़ीसा का कोई रहता है दिल्ली में या झारखंड में कोई आपको मिल जाएगा। मैं रहता हूँ, मैं झारखंड से हूँ तो मैं दिल्ली में था, अच्छा आप बिहार से हैं, तो आपस में कनेक्शन फील होता था। जबकि मैंने आज तक उस बंदे को जीवन में नहीं देखा, मिला नहीं, जानता नहीं हूँ, फिर भी मैं कनेक्टेड फील कर पा रहा हूँ उससे। तो इसी को नेशनलिज्म कहते हैं। ये जाति के आधार पर भी हो सकता है। तो इसीलिए इंडिया को कहा जाता है कि इंडिया जो है वो एक नेशन नहीं है। इंडिया क्या है? इंडिया एक स्टेट है, एक राज्य है जिसमें बहुत सारे राष्ट्र, बहुत सारे नेशन जो हैं वो रिसाइड करते हैं। पंजाबी स्पीकिंग ग्रुप अपने आप में एक नेशन है, उड़िया स्पीकिंग कम्युनिटी अपने आप में एक नेशन है, है ना।
और आपका इसी तरह से कास्ट के बेसिस पर दलित सब अपने आप में नेशन, ब्राह्मण राजपूत अपने आप में सब नेशन, तो इस तरह से नेशनलिज्म का कॉन्सेप्ट होता है। तो नेशनलिज्म क्या होता है? Nationalism is intangible object, nationalism is a feeling of belongingness, is a feeling of commonness. It can be on the basis of caste, religion, culture, history, so on and so forth, language etcetera. I hope nationalism आपको पता चल गया। नेशनलिज्म में कॉमननेस क्रिएट होता है, समानता क्रिएट होता है। तो अंग्रेजों ने हमें कैसे समानता क्रिएट करने में मदद किया? अंग्रेजों ने बहुत मदद किया हमें। बंगाल का एक आदमी, सबसे पहले तो अंग्रेजों ने हमारे यहाँ इंग्लिश एजुकेशन सिस्टम लाए, तो उससे हमें पता चला कि अच्छा फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ, इटली का यूनिफिकेशन हुआ, जर्मनी का यूनिफिकेशन हुआ, नेशनलिज्म के बारे में हम जान पाए। ट्रेन लेकर आए, भले ही अपने फायदे के लिए एजुकेशन लेकर आए हों। देखिए एक हम कहते हैं ना, कभी-कभी आप कुछ काम सिर्फ अपने फायदे के लिए करते हैं, लेकिन उससे कभी-कभी दूसरों का भी भला हो जाता है, या फिर वो उल्टा आप ही के ऊपर जो है ना वो पड़ जाता है। सेम थिंग, अंग्रेज थोड़ी चाह रहे थे कि नेशनलिज्म इंडिया में डेवलप हो, ट्रेन लाने से नेशनलिज्म हो जाएगा, एजुकेशन लाने से नेशनलिज्म हो रहा था। अंग्रेज तो चाह रहे थे कि इंग्लिश इनको पढ़ाएंगे तो सस्ते कलर हायर कर लेंगे, ट्रेन रहेगा तो ज्यादा से ज्यादा यहाँ का माल लूट कर ले जाएंगे इंग्लैंड, पर फायदा भी हो गया। एक तो एक कॉमन लैंग्वेज डेवलप हुआ, एक बंगाली और एक उड़िया कम्युनिटी का पर्सन कभी कम्युनिकेट ही नहीं कर सकता था, एक तमिल एक हिंदी स्पीकिंग पर्सन कभी कम्युनिकेट ही नहीं कर सकता था इंडिया में, आता ही नहीं था लैंग्वेज एक दूसरे का। सबको इंग्लिश सिखाया, सब टूटी फूटी इंग्लिश में बात कर सकते थे। यू इन प्रॉब्लम, ब्रिटिश अंग्रेज, हाँ तो वो बंगाली है, वो भी बोलेगा कि हम्म प्रॉब्लम, एनिमी, अंग्रेज अंग्रेज या ब्रिटिश ब्रिटिश, दोनों बात कर रहे हैं। हाँ प्रॉब्लम तो हमारे साथ भी है, प्रॉब्लम आपके साथ भी है, हाँ है, तो प्रॉब्लम का जड़ क्या है? ब्रिटिश, अंग्रेज, दुश्मन। तो जो अंग्रेज थे ना वो कॉमन एनिमी थे हमारे, कॉमन एनिमी। तो क्या कॉमननेस था पूरे इंडिया में? कॉमननेस ये था कि सबके साथ शोषण होता था, और शोषक करता कौन था? Who was the exploiter? Exploiter was the Englishman, British people. और यही हम लोगों का नेशनलिज्म था। हमारा नेशनलिज्म जो है ना वो भाषा के आधार पर नहीं बना, इसीलिए आज भी हमारा नेशनलिज्म कमजोर है। अगर हम लोग सेम स्पीकिंग कम्युनिटी के लोग होते तो हमारे नेशनलिज्म में ज्यादा ताकत होता, लेकिन कॉमन एनिमी के नाम पे हमारा नेशनलिज्म बना, तो अब एनिमी तो चला गया, तो नेशनलिज्म भी धीरे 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 फीका पड़ गया है, है ना। अब फिर से कोई दुश्मन पैदा होगा, कोई ऐसा डिक्टेटर सरकार पैदा होगा जो सबको परेशान करेगा।
उसके बाद फिर नेशनलिज्म लोगों का जागेगा, जैसे जयप्रकाश नारायण के मूवमेंट में जगा था, फिर लोग सो जाएंगे। तो नेपोलियन ने यही काम किया, नेपोलियन ने सभी को मिला दिया, जर्मनी के सभी छोटे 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 स्टेट्स को, और सबका एनिमी एक, Napoleon. Napoleon was the big problem for Germans. तो जर्मन ने बोला अच्छा तेरा दुश्मन कौन भाई? अरे नेपोलियन बड़ा परेशान करता है भाई, तंग करके रखा है तुम्हारा नेपोलियन। ओहो अच्छा, नेपोलियन कॉमन एनिमी है। नेशनलिज्म इस तरह से डेवलप हुआ। और उनके लिए खास बात ये थी कि वो एक कॉमन लैंग्वेज बोलने वाले लोग थे, तो उनका नेशनलिज्म काफी स्ट्रांग डेवलप हुआ और हमारा स्ट्रांग डेवलप नहीं हो पाया। अब पैट्रियोटिज्म में क्या फर्क होता है? नेशनलिज्म तो राष्ट्रवाद होता है और राष्ट्रवाद तो भावना होता है, हम छू नहीं सकते हैं, हम उसको देख नहीं सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, कनेक्टेडनेस फील कर सकते हैं। राष्ट्र, राष्ट्रवाद। देशभक्ति क्या होती है? पैट्रियोटिज्म क्या होता है? पैट्रियोटिज्म जो है वो एक भूमि के लिए प्रेम होता है, और देशभक्ति सिर्फ मनुष्यों में नहीं बल्कि जानवरों में भी होती है। एक बिल्ली भी देशभक्त होती है, एक कुत्ता भी। अब हम किसी का अनादर नहीं कर रहे हैं, कॉन्सेप्ट बता रहे हैं, ओके, इसको अदर वे में मत लीजिएगा, ओके। एक बिल्ली भी देशभक्त होती है, एक पक्षी जो होता है वो भी देशभक्त होता है। बिल्ली जो है उसको जिस घर से प्रेम हो जाता है उस घर को छोड़ के जाना नहीं चाहती है। तो देशभक्ति का भावना तो बिल्ली के भी अंदर है, गाय के भी अंदर है। वो जिस घर में रहती है उसको छोड़ दीजिए चरने के लिए, शाम तक घर पहुंच जाएगी। चिड़िया अपने घोंसला में पहुंच जाती है शाम शाम तक, अपने नेक्स्ट में, नेस्ट में पहुंच जाती है। तो देशभक्ति क्या होता है? एक भूमि के टुकड़े से लगाव। अब जैसे मेरा देशभक्ति इंडिया के लिए भी है, बट मेरा जहां बर्थ प्लेस है, मेरा जहां घर है, गांव, पैतृक गांव, वहां के लिए मेरा देशभक्ति का फीलिंग और ज्यादा स्ट्रांग है। वहां जाते हैं तो लगता है अरे पूरा तो मेरा ही है, हम ही, मतलब ये लोग हमारे हैं, ये तो पूरा का पूरा हम ही, मतलब हमारा ही है, ऐसा फील होता होगा। कभी-कभी आप लोग ज्यादा टाइम के बाद अपने होम टाउन जाते होंगे तो अपनापन लगता होगा, लगता होगा ये तो मेरी धरती है, तो उसको देशभक्ति कहते हैं। तो देशभक्ति जो है टेंजिबल होता है, भूमि के लिए प्रेम, भूमि को छू सकते हैं, ये घर के लिए मेरा प्रेम है, देखिए I can touch it, tangible है मेरे लिए। I hope आपको समझ में आ गया, यहाँ तक कोई दिक्कत की बात नहीं है। नेशनलिज्म और पैट्रियोटिज्म में क्या डिफरेंस होता है, अब ये नेट में नहीं पूछेगा, पर क्या पढ़ाएंगे आप अपने स्टूडेंट्स को फ्यूचर में, इसलिए सीखना है। पढ़ाएंगे ना तब ना स्टूडेंट लोग कुछ सीखेगा आपसे। नेशनलिज्म पैट्रियोटिज्म मान लीजिए पूछ दिया आपका स्टूडेंट की सर डिफरेंस बताइए मैम, क्या बोलिएगा? एक ही होता है दोनों, हमको नहीं पता है, ऐसा बोलिएगा क्या? ऐसा नहीं बोलिएगा ना। अब आगे चलते हैं हम लोग, आगे हम लोग ट्रीटी ऑफ पेरिस के बारे में बात करते हैं, जिसको हम लोग वियना कन्वेंशन भी कहते हैं। देखिए इसको दो तीन नाम से जाना जाता है। वियना कन्वेंशन, वियना किस राज, देश, देश की राजधानी है?
या इसको कहते हैं Congress of Vienna, Congress of Vienna, दो तीन नाम से इसको जाना जाता है। Vienna is the capital of which country? कौन से देश का राजधानी है वियना? ऑस्ट्रिया का, है ना, ऑस्ट्रिया, नॉट ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रिया का, राइट। तो इसमें होता क्या है ट्रीटी ऑफ पेरिस में, ये नेपोलियोनिक वार को खत्म करने के बाद होता है, राइट। इसको हम लोग कभी-कभी कॉन्सर्ट ऑफ यूरोप भी कहते हैं। कभी-कभी क्या कह देते हैं, देखिए ये क्रोनोलॉजी में लगाने आता है, कॉन्सर्ट ऑफ यूरोप दे देगा, ट्रीटी ऑफ यूट्रेक्ट दे देगा, ट्रीटी ऑफ वेस्टफीलिया दे देगा, और एक दो ट्रीटी का नाम दे देगा, सिन, सिंतारा डॉक्ट्रिन दे देगा, रीगा एक्सियोम दे देगा। बोलो लगाओ इसको क्रोनोलॉजी में, जब जब ये हुआ है ये सब इवेंट तो पता रहेगा कब हुआ है तब ना लगाइएगा। तो ट्रीटी ऑफ वेस्टफीलिया कब होता है? 1648 में। ट्रीटी ऑफ यूट्रेक्ट कब होता है? 1713 में। और ये आपका जो वियना पीस पीस कॉन्फ्रेंस बोल लीजिए आप, कांग्रेस ऑफ वियना बोल लीजिए, कॉन्सर्ट ऑफ यूरोप बोल लीजिए, इसको मैटरनिच सिस्टम के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इसका अध्यक्षता कौन कर रहा था? मैटरनिच कर रहा था। ओके, इसको स्पेलिंग गलत हो सकता है मेरा मैटरनिच का, ओके, मैटरनिच सिस्टम के नाम से भी जानते हैं, या इसको कॉन्सर्ट ऑफ यूरोप भी कहा जाता है। ने, नेपोलियन की कौन से युद्ध में हार हुई? नेपोलियन कौन से युद्ध में हारा? क्या नाम है युद्ध का? बैटल ऑफ वाटरलू, है ना। कब होता है बैटल ऑफ वाटरलू? ये चौदह पंद्रह, उन्नीस सौ पंद्रह, सॉरी अठारह सौ पंद्रह, दोनों में डेट है। तो 1815 में नेपोलियन हार जाता है बैटल ऑफ वाटरलू में। वाटरलू का युद्ध होता है और उसमें नेपोलियन हार जाता है, ठीक है ना। और उसके बाद ये नेपोलियोनिक वार को समाप्त करने के लिए जो है इस ट्रीटी को किया जाता है, और इसी से कांग्रेस ऑफ वियना का फॉर्मेशन होता है। मतलब देखिए कांग्रेस ऑफ वियना जो है ना, ये एक लार्जर पार्ट है, इसके अंदर में ट्रीटी ऑफ पेरिस आता है एक, क्योंकि कांग्रेस ऑफ वियना में बहुत सारा ट्रीटी हुआ था, उसमें से ट्रीटी ऑफ पेरिस बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे पेरिस पीस कॉन्फ्रेंस की बात करें तो Paris peace conference world war one खत्म होने के बाद हुआ था ना पेरिस पीस कॉन्फ्रेंस, लेकिन उसमें सबसे इंपॉर्टेंट ट्रीटी कौन था पेरिस पीस कॉन्फ्रेंस में? ट्रीटी ऑफ वर्सलीस, वर्साइल की संधि, है ना, उसी तरह से ट्रीटी ऑफ पेरिस बहुत इंपॉर्टेंट है, इस कांग्रेस ऑफ वियना के अंदर में हुआ था। समझ में आ गया, यहाँ तक कोई डाउट नहीं है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें दोबारा से बोला गया, तिबारा से बोला गया कि भाई देखो, कम से कम टेरिटोरियल इंटीग्रिटी का एक दूसरे का रिस्पेक्ट करो यूरोप में। You must respect the territorial integrity of each other, you must respect the sovereignty of the nations. ये बात को दोबारा से बोला गया, पर यूरोप कुत्ते की पूंछ मानेगा कहाँ। आगे फिर से बहुत सारी चीजें हुई जिसको मैं यहाँ डिस्कस कर देना चाहूंगा। अच्छा, और क्या क्या चीजें हुई, तो सबसे पहले होता है unification of Italy. Unification of Italy, unification of Italy कब होता है, कौन से ईयर में, एनी आइडिया, जल्दी बताइए। और किसको किसको क्रेडिट दिया जाता है यूनिफिकेशन ऑफ इटली के लिए, आइडिया है? आ, मोहम्मद इरफान आप हैं क्या क्लास में? आप तो आंसर करते हैं ना? अच्छा, शायद ज्वाइन नहीं किए हैं। देखिए, यूनिफिकेशन ऑफ इटली हुआ है 1861 में, 1861 में, और इटली के यूनिफिकेशन में तीन लोगों का बहुत ही अहम योगदान है। सबसे पहला है कैफूर। जो कैफूर है इसको हर्ट बोला जाता है, ये एक कवि था। सॉरी सॉरी, ए, एक, एक सेकेंड, गलत गलत गलत। कैफूर जो है इसको माइंड बोला जाता है, माइंड ऑफ इटालियन रेवोल्यूशन। जो इटली का यूनिफिकेशन के लिए रेवोल्यूशन हुआ उसका माइंड बोला जाता है, ये लीडर थे, है ना। उसके बाद जो है एक आपके वहां के कवि हैं मजीनी। मजीनी ने बहुत सारी कविताएं लिख के वहां के लोगों को इंस्पायर किया, तो मजीनी को हर्ट कहा जाता है कि ये आत्मा थे यूनिफिकेशन ऑफ इटली के। और एक बहुत महान क्रांतिकारी जिससे भगत सिंह इंस्पायर हुए, टीपू सुल्तान इंस्पायर हुए, बहुत सारे लोग इंस्पायर हुए इनसे, उनका नाम था गैरीबाल्डी। इनकी कहानियां पढ़ा करते थे लोग, इनको सोर्ड कहा जाता है, तलवार थे ये इटालियन रेवोल्यूशन के। तो कैफूर माइंड था, मजीनी हर्ट था उसका, और गैरीबाल्डी सोर्ड था, तलवार था। माने ये इंस्पायर किया, जोश दिलाया लोगों को, है ना। कैफूर जो है लीड किया और गैरीबाल्डी जो है सेनापति की तरह आगे से जाके लड़ाई किया और इटली के किंगडम को यूनिफाई कर दिया 1861 में, और आज हम लोग इटली को जानते हैं, है ना। इसी तरह से यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी, और जर्मनी क्या बनता है, यही जो मैं प्रूशिया की बात कर रहा हूं, यही देश बाद में जाके जर्मनी बनता है। ओके, तो यू, तो यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी कब हुआ मेरे भाई, कोई बताए?
Any idea? Unification of Germany होता है दस साल के बाद, दस साल याद रखिएगा, अठारह सौ इकहत्तर में। ये तो जरूर पता होगा कि यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी में किसका रोल था, ये तो सबको ही जानते होंगे, इजंट it? कौन था responsible? Who was that great man? Mic allow कर देते हैं, अच्छा एक सेकंड, हाँ आप लोग अब बोल सकते हैं। यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी में कौन था? अलाउड है, आप लोग अलाउड हैं, you can unmute your mic. Ottoman Bismarck है ना, ऑटोमन बिस्मार्क। और क्योंकि बिस्मार्क ने जर्मनी को यूनाइट किया था, छोटे-छोटे बहुत सारे किंगडम को, इसको आयरन मैन भी कहा जाता है, इसीलिए जो सरदार पटेल हैं हमारे यहाँ, जिनके लिए स्टैचू ऑफ यूनिटी बना है, हमारे सरदार पटेल ने बिस्मार्क जैसा काम करके दिखाया था, तो इसीलिए उनको बिस्मार्क ऑफ इंडिया कहा जाता है। Sardar Patel is known as the Bismarck of India, Iron Man of India. Why? Because Sardar Patel has done the same thing for India what was done by Ottoman Bismarck for his own country, his own fatherland, Germany. Okay, ध्यान में रखिएगा इस बात को। अब जब हम यहाँ मॉडर्न नेशन स्टेट की बात कर रहे हैं तो ये सब क्रोनोलॉजी लगाने देता है, इसीलिए ये सबको ध्यान में रखिएगा। ट्रीटी ऑफ वेस्टफीलिया, यहाँ पे हम बात क्या कर रहे हैं कि आज के मॉडर्न नेशन स्टेट जो है वो डेवलप हुए, तो उनके डेवलपमेंट में कौन-कौन से इवेंट जो है उन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, कौन-कौन से ऐसी घटनाएँ थीं, ट्रिटीज थीं जिसका एक महत्वपूर्ण रोल है। That is why I am discussing these things. Okay, I hope आपको क्लियर हो गया होगा। उसके बाद हम मेन कंपोनेंट की बात करते हैं, नेशन स्टेट के क्या-क्या मेन कंपोनेंट होते हैं। एक नेशन स्टेट का टेरिटरी होना चाहिए, अपना भूभाग होना चाहिए। अब भूभाग रहने से काम नहीं चलेगा, भूभाग तो एंटार्क्टिका के पास भी है, लेकिन एंटार्क्टिका में कोई लोग नहीं रहते, इसीलिए Antarctica is the only continent where there is no country, isn't it, where there is no nation state. तो उस पर पॉपुलेशन रहना चाहिए, there must be some population. अब पॉपुलेशन भी रहने से काम नहीं चलेगा, पॉपुलेशन को रूल करने के लिए, उस पॉलिटिकल कम्युनिटी को रूल करने के लिए एक गवर्नमेंट चाहिए। ठीक है, गवर्नमेंट तो हम झारखंड का एग्जाम्पल लेते हैं ना।
झारखंड के पास टेरिटरी है, है, पॉपुलेशन है, उसमें से एक हम, गवर्नमेंट है क्या? बिल्कुल। लेकिन क्या झारखंड के पास सोवरेनिटी है? ना, झारखंड के पास सोवरेनिटी नहीं है। झारखंड जो है वो सब ऑर्डिनेट है केंद्र सरकार का, he is working under the central government. तो झारखंड के पास सोवरेनिटी नहीं है, इसीलिए झारखंड एक नेशन स्टेट नहीं है, है ना। सोवरेनिटी, ये चार चीजें। और पांचवा चीज जो कि बहुत इंपॉर्टेंट, जो कि है इंटरनेशनल रिकॉग्निशन। बहुत सारे ऐसे आपको देश देखने को मिलेंगे जहां सभी चीजें आपको मिल, देखने को मिलेंगी। जैसे हम रिपब्लिक ऑफ चाइना की बात करते हैं, एक तो पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना है जो कि अभी का चाइना है, है ना, और एक है हमारा ताइवान जिसको रिपब्लिक ऑफ चाइना कहा जाता है, जो कि अपने आप को क्लेम करता है कि हम असली चाइना है। उसकी भी हम कहानी बताएंगे कभी, किस तरह से सन यात सेन ने, शांग काई शेक ने कांड किया और उसके बाद लोग वहां के नाराज हो गए और पब्लिक ने सपोर्ट किया माओ सेतुंग को, और माओ सेतुंग पावर में आए, कम्युनिस्ट चाइना बना 1949 में 1 अक्टूबर के दिन आजाद हुआ अपना चाइना। अपना चाइना नहीं मतलब उसका चाइना, चाइना मेरा नहीं है, अपना हिंदुस्तान ही ठीक है, ठीक है ना। तो इंटरनेशनल रिकॉग्निशन होना बड़ा जरूरी है। ताइवान, ताइवान के पास सभी चीजें हैं, ताइवान के पास टेरिटरी है बिल्कुल, पॉपुलेशन बिल्कुल, गवर्नमेंट बिल्कुल, सोवरेनिटी बिल्कुल, जो करना चाहते हैं कर सकते हैं अपने टेरिटरी के अंतर्गत, कोई उनके ऊपर एक्सटर्नल प्रेशर नहीं है, लेकिन इंटरनेशनल रिकॉग्निशन नहीं मिला इसको। That is why Taiwan is not the country. बहुत सारे देश इसको देश नहीं मानते। Another example can be Kosovo. Kosovo का क्षेत्र हो सकता है। आपका कुर्दिस्तान का कुछ क्षेत्र है ईरान के साइड में, वहां पर जो कुर्द्स लोग हैं, कुर्द्स लोगों ने अपनी टेरिटरी ले ली है, पॉपुलेशन, गवर्नमेंट बना दिया, सोवरेनिटी तक है उनके पास। जो ईरानी सरकार है कुछ नहीं कर पाती उनको, फिर भी उनको इंटरनेशनल रिकॉग्निशन नहीं है। तो हम ये नहीं कहते कि कुर्दिस्तान एक देश है, है ना, ऐसा नहीं कहते। तो इंटरनेशनल रिकॉग्निशन पांचवा और ये भी अहम मुद्दा है। जब तक किसी देश को सामने वाला देश नहीं मानेगा कि तुम एक देश, देश हो, तब तक हम उसे एक मॉडर्न नेशन स्टेट के कैटेगरी में हम लोग नहीं डालेंगे। I hope यहां तक आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अच्छा, बांग्लादेश को सबसे पहला इंटरनेशनल रिकॉग्निशन किसने दिया था? इस बार ये कहीं पूछा था, कहाँ, कोई कोई एग्जाम में तो जरूर आया था जहां तक मेरे को ध्यान में है। Which was the first country who recognized Bangladesh? Bangladesh को रिकॉग्नाइज करने वाला पहला देश। उसके बाद सभी देशों ने रिकॉग्नाइज कर लिया बांग्लादेश को धीरे धीरे। बांग्लादेश वाज जो है वो ईस्ट पाकिस्तान हुआ करता था। India was the first country to recognize Bangladesh. आजादी ही भारत ने कराया था, इंदिरा गांधी जी ने कराया था, तो बांग्लादेश को रिकॉग्नाइज भी पहली बार भारत ने ही किया था। और चाइना को रिकॉग्नाइज करने वाला सेकंड नॉन कम्युनिस्ट कंट्री था इंडिया।
कम्युनिस्ट कंट्रीज ने तो रिकॉग्नाइज कर दिया था, लेकिन जो नॉन कम्युनिस्ट कंट्रीज थे वो रिकॉग्निशन नहीं दे रहे थे। इंडिया दूसरा नॉन कम्युनिस्ट कंट्री था जिसने चाइना को रिकॉग्नाइज किया। इतना चीज समझ में आ गया। अब यहां पर देखिए ना, यहां एक इंपॉर्टेंट बात गौर कीजिएगा कि मॉडर्न नेशन स्टेट उभर रहा है धीरे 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 धीरे, पर यूरोपियन लोग जो है ना वो लड़ाई करना नहीं छोड़ रहे हैं। यूरोप का इतिहास युद्धों का इतिहास है। यूरोप में बहुत सारे युद्ध हुए, बहुत भयानक युद्ध हुए। अब देखिए ना, थर्टी इयर्स वार हो रहा है, स्पेनिश वार ऑफ सक्सेशन हो रहा है, नेपोलियन ने फिर अपना कांड कर दिया, आगे भी लोग लड़ते जा रहे हैं। जैसे यहाँ जब यूनिफिकेशन हुआ जर्मनी का तो बिना युद्ध का नहीं हुआ, इसके लिए फ्रैंको पर्शियन वार लड़ना पड़ा, प्रूशियन वार लड़ना पड़ा अठारह सौ बहत्तर का। आपने एक चैप्टर पढ़ा होगा क्लास ट्वेल्व में, एक बुक होता था फ्लेमिंगो या, या हॉर्नबिल ऐसा करके सीबीएसई में, उसमें हम हमको चैप्टर का नाम याद नहीं आ रहा है, उसमें दो एल्सास और लॉरेंस का कहानी था। एल्सास और लॉरेंस को जर्मनी जो है कब्जा कर लेता है फ्रांस को युद्ध में हरा के। तो ये प्रथम विश्व युद्ध का जो है ना, ये इतिहास यहीं से शुरू होता है, यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी से। एक आपका फ्रैंको पर्शियन वार होता है यहाँ पे, फ्रैंको प्रशियन वार। ये जो वार होता है ना, ऑटोमन बिस्मार्क इसमें जीत जाते हैं। विनर कौन है इसका? विनर है जर्मनी। और यहाँ पे पहला वर्साइल की संधि होती है। नेपोलियन थ्री हारा हुआ व्यक्ति आता है, बहुत बेइज्जती किया जाता है फ्रांस को, बहुत ज्यादा बेइज्जती किया जाता है। फ्रांस के दो डिस्ट्रिक्ट, फ्रांस के दो क्षेत्र छीन लिए जाते हैं, एल्सास और लॉरेन, इस युद्ध के बाद। वहां के लोगों पर बहुत जाति की जाती है, फ्रेंच स्पीकिंग लोग थे, जबरदस्ती वहां पे जर्मन पढ़ाया जाता है और बहुत ज्यादा ह्यूमिलिएट, बहुत ज्यादा अपमानित किया जाता है फ्रांस को, बहुत ज्यादा। और कहते हैं ना, इतिहास अपने आप को रिपीट करता है। सैमुअल पी हंटिंगटन ने कहा था, history do not end. Francis Fukuyama का आपने कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा एंड ऑफ हिस्ट्री, लेकिन उसको चैलेंज करते हुए हंटिंगटन ने कहा कि हिस्ट्री कभी एंड नहीं करता, हिस्ट्री अपने आप को रिपीट करता है। हिस्ट्री ने रिपीट किया ना अपने आप को। फ्रांस की बेइज्जती हुई, ह्यूमिलिएट किया गया फ्रांस को। फ्रेंच लोग जो है बहुत गहरा दुश्मनी हो गया उनका फ्रांस और जर्मनी के बीच में। आज इंडिया पाकिस्तान जितना बड़ा दुश्मन है ना, उससे बड़ा दुश्मन फ्रेंच और जर्मन थे, एक दूसरे के खून के प्यासे हुआ करते थे एक टाइम में, बहुत बड़े दुश्मन थे एक दूसरे के। इंडिया पाकिस्तान तो छोटा है, उसके सामने इनकी दुश्मनी छोटी है।
ह्यूमिलिएट किया जाता है। किसको ह्यूमिलिएट किया जाता है? फ्रांस को। और इतिहास अपने आप को दोहराता है ना, तो प्रथम विश्व युद्ध के बाद इतिहास ने अपने आप को दोहराया। वर्साइल के संधि में फ्रांस ने फिर जर्मनी को ह्यूमिलिएट किया। तो हम लोग बहुत बार कहते हैं ना कि फ्रांस को ह्यूमिलिएट नहीं करना चाहिए था जर्मनी को, तो वही वाला विराट कोहली और गंभीर वाला इंसिडेंट हो गया अभी जो आईपीएल में घट रहा है, है ना। तो इतिहास तो दोहराएगा अपने आप को, क्योंकि आप अगर किसी दूसरे के साथ खराब करेंगे तो भविष्य में आपके साथ भी वो खराब करेगा, आपको छोड़ थोड़ी देगा, ऐसी थोड़ी चलता है। तो यहाँ से आपका नींव रखा जाता है ट्रीटी ऑफ वर्सलीज का। पहला तो वर्साइल की संधि यही हो गई थी, और वो तो दूसरी वर्साइल की संधि है 1919 में, विश्व युद्ध जब प्रथम खत्म हुआ उसके बाद। अब आगे देखते हैं, यूरोप का इतिहास युद्धों का इतिहास रहा, युद्धों से भरा हुआ इतिहास रहा। अब एक तो ऐसा युद्ध हुआ यूरोप में जिसको कहा गया ग्रेट वार, या एक और नाम से जाना जाता है war to end all the wars. एक ऐसा युद्ध जो कि भविष्य में होने वाले सभी युद्धों को समाप्त कर देगा। बहुत पैसे की क्षति हुई, बहुत प्रॉब्लम हुआ उसमें, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हुआ। ओके, यहाँ पे समझिएगा, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझते चलिएगा, कहानी जैसा ज्यादा दिन तक याद रहेगा, नहीं तो पढ़ाते जाएंगे ऐसे अगर मरियल जैसा तो हो गया फिर काम, भूल जाइएगा दो चार दिन में। देखिए, बहुत बड़ा युद्ध होता है यूरोप में, बहुत बड़ा युद्ध। कौन सा युद्ध होता है? War to end all the war. कौन सा ऐसा युद्ध था? World war one. कब से कब तक हुआ? 1914 से लेकर 1918 तक। किसके किसके बीच में ही हुआ था प्रथम विश्व युद्ध? किसके किसके बीच में हुआ? Any any one? Central,
allies power और सेंट्रल पावर के बीच में।
हाँ, central powers, very good, and allies power, right, allies power. Central power में कौन थे? तीन महत्वपूर्ण देश थे आपके। सेंट्रल पावर में और भी देश थे, जापान भी था, लेकिन तीन महत्वपूर्ण देश की बात करें तो एक तो जर्मनी हो जाएगा, ऑस्ट्रिया हंगेरियन अंपायर हो जाएगा, ऑस्ट्रो हंगेरियन अंपायर जिसको हम लोग कहते हैं, इटली हो जाएगा, है ना, इसने वैसे युद्ध में उतना पार्टिसिपेट किया नहीं था, जापान हो जाएगा, ये सब देश थे। एलाइज पावर में कौन था? तो ब्रिटेन, इसको बिहार मत समझ लीजिएगा, फ्रांस, है ना, रशिया था, ये सब देश इधर एलाइज पावर से लड़ रहे थे, रशिया था, ये सब देश एलाइज पावर से लड़ रहे थे। अमेरिका इसमें आना नहीं चाहता था, अमेरिका अपने डेवलपमेंट पर ख्याल रख रहा था। अमेरिका का यहाँ से एक कॉन्सेप्ट हम बताते हैं, एक मुनरो डॉक्ट्रिन है।
मुनरो जो है वो राष्ट्रपति रहे अमेरिका के। इन्होंने एक अपना डॉक्ट्रीन दिया 1823 में, 1823 में। इसको कहते हैं डॉक्ट्रीन ऑफ आइसोलेशन और आइसोलेशनिज्म। अमेरिका ने डिक्लेयर किया, अमेरिका धीरे धीरे मजबूत बनता जा रहा था। America was not the super power at this time. France और जो आपके ब्रिटेन थे वो सुपर पावर हुआ करते थे। उसके पहले स्पेन और पोर्टुगल हुआ करते थे, फ्रांस और ब्रिटेन से पहले। उससे भी पहले हैप्सबर्ग अंपायर हुआ करता था, उससे पहले रोमन अंपायर हुआ करता था। तो ये जो आपका वर्ल्ड का कॉन्फ़िगरेशन है ना, हमेशा चेंज होते आया है। कभी कोई सुपर पावर, कभी कोई super power, may be future में चाइना सुपर पावर बन जाए। हम लोग मल्टीप्लेक्स की तरफ जा रहे हैं। अगर आपने आचार्य का पढ़ा होगा, अमिताभ आचार्य का आर्टिकल, तो कहते हैं ना कि इंटरनेशनल रिलेशन पूरा का पूरा क्या बन रहा है, एक मल्टीप्लेक्स बन रहा है। हम लोग मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर की ओर बढ़ रहे हैं धीरे धीरे, जिसमें India, China, Brazil, South Africa और ये जर्मनी, जापान जो है चैलेंज कर रहा है जो हेजेमनी था आपका इसका अमेरिका का। रशिया है ही पहले से, राइट। तो आइसोलेशनिज्म का पॉलिसी क्या होता है मुनरो डॉक्ट्रिन का? तो जो आपके मुनरो थे, मुनरो ने साफ साफ कह दिया कि हम यूरोप के राजनीति में दखल अंदाजी नहीं करेंगे, हम यूरोप से दूर रहेंगे, हम अपने विकास पर ध्यान देंगे, यूरोपीय राजनीति से हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन हाँ हम चेतावनी दे देते हैं कि कोई भी यूरोपीय शक्ति, no European power should interfere in Americas. North और साउथ अमेरिका के महाद्वीप में कोई भी यूरोपियन पावर जो है ना, वो अपना हस्तक्षेप ना करे। अगर ट्रांस अटलांटिका में, ट्रांस अटलांटिका मतलब आप देखिएगा तो अटलांटिक महासागर बीच में पड़ता है, एक तरफ नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका पड़ेंगे, एक तरफ यूरोप अफ्रीका पड़ेगा। तो साफ साफ मुनरो ने कह दिया कि अगर ट्रांस अटलांटिका की तरफ अगर किसी यूरोपियन पावर ने आंख उठा के देखा ना, तो आंख काट लेंगे। मतलब हम मजाक कर रहे हैं, ऐसा नहीं बोला था। मतलब अगर कोई भी यूरोपियन पावर किसी भी नॉर्थ या साउथ अमेरिका के कंट्री में हस्तक्षेप करेगा, हमला करेगा, तो वो अमेरिका अपने सिक्योरिटी के लिए खतरा मानेगा और अमेरिका ऐसा मान के चलेगा कि वो हमला उसके ऊपर हुआ है। अब जब से मुनरो डॉक्ट्रिन आया ना, एक आप एग्जाम्पल नहीं दिखा सकते हैं, किसी यूरोपियन पावर की ताकत नहीं हुई कि वो नॉर्थ साउथ अमेरिका के किसी देश पर जाकर युद्ध छेड़ दे या किसी को कब्जा करने की धमकी दे या कोई भी चीज, ऐसा कोई चीज नहीं हुआ, क्योंकि अमेरिका पावरफुल था, अमेरिका से कोई लड़ना नहीं चाहता था। पता था कि अमेरिका से लड़ेंगे तो अमेरिका तो ठीक ठाक से बजा देगा हमारा, तो दिक्कत हो जाएगा हमें। तो इसीलिए अमेरिका से कोई लड़ना नहीं चाहता था और अमेरिका आइसोलेशनिज्म का पॉलिसी अपना रहा था, अपना मस्त था एकदम, कोई दिक्कत नहीं था अमेरिका को। लेकिन आपको पता होगा कि अमेरिका को भी युद्ध में लड़ना पड़ा। अमेरिका जो है ये भी एलाइज पावर के तरफ से आया, यूनाइटेड स्टेट्स, यूएस। और इस समय राष्ट्रपति कौन थे? वुड्रो विल्सन साहब ही थे। अब क्यों आना पड़ा? तो एक देखिए, जर्मनी का दो सैनिकी आपका जो है ना वो रूलर रहा है। जो वर्ल्ड वार वन के टाइम में आपका फिर एक रूलर रहता है जर्मनी का, आप कहीं कॉपी में लिख लें, Frederick Wilhelm one, Frederick Wilhelm one उसका नाम है। तो जो अम्पेरर है फेडरिक विल्हम वन, वो भी हिटलर की तरह करता था, हम सुपर पावर बनाएंगे जर्मनी को, पूरा दुनिया जीत लेंगे, ये वो एकदम आलतू फालतू बात करता था। तो इसने क्या किया, जर्मन शिप्स ने क्या किया, जो जर्मनी के सबमरीन्स थे, पनडुब्बी जहाज थे, वहां से सिविलियन जहाज जा रहा था, नागरिकों को लेकर एक अमेरिकी जहाज जा रहा था, उस अमेरिकी जहाज पर फायर कर दिया, अमेरिकी जहाज डूब गया। उसको लगा कि कोई मिलिट्री जहाज है, सेंट्रल मतलब ये एलाइज पावर का, जर्मनी ने ऐसा सोचा, हमला कर दिया। तो अमेरिका ने कहा कि यार बेवकूफ हो गए हो, ये हमारा सिविलियन जहाज था, तुमने फायर कर दिया, इतने लोगों की मृत्यु हो गई। तो जर्मनी ने कुछ माफी थोड़ा सा मांगा, कुछ ज्यादा उस पर कुछ किया नहीं। अमेरिका ने कहा कि अगली बार ऐसा हुआ तो नहीं छोड़ेंगे। तो जर्मनी ने सॉरी कह दिया, बोला अच्छा मालिक हमको पता नहीं था ये आपकी जहाज, हमको तो लगा कि ये ब्रिटेन फ्रांस में से किसी का जहाज होगा, गलती हो गई, गलती से फायर मार दिए। दोबारा एक जहाज आता है, अमेरिका जहाज, अमेरिका का, फिर उसको मार देता है जर्मनी वाला पनडुब्बी, फिर उस पर चला देता है अपना जो तो बारूद जो भी सबमरीन में लगा होगा उसको फिर से चला देता है। तो अमेरिका का अब वो अमे, अब अमेरिका डेमोक्रेसी है, अमेरिका के लोगों को जवाब देना पड़ेगा वुड्रो विल्सन को कि भाई एक जर्मनी देश जो है वो बार बार हमारे नागरिकों पर हमला कर करके मार रहा है, चुपचाप बैठे हैं। तो वुड्रो विल्सन को लास्ट में थक हार के मुनरो डॉक्ट्रिन को छोड़ के युद्ध में कूदना पड़ा। अमेरिका बिल्कुल नहीं चाहता था युद्ध में कूदना, अमेरिका चुपचाप से अपना डेवलपमेंट पर ध्यान देना चाहता था। लास्ट में इसको आना पड़ा कि अच्छा जर्मनी तुम तो मानेगा नहीं, आना पड़ेगा लगता है हमको युद्ध में। और अमेरिका आया तो खेल पलट के रख दिया। अगर अमेरिका नहीं आता तो उस समय जर्मनी और ऑस्ट्रियो हंगेरियन एम्पायर जीत जाते, पर अमेरिका के आने से जो है वो पासा पलट गया पूरा का पूरा। जीत कौन गया? एलाइज पावर जीत गया। ये जो रशिया है, रशिया में जारिस रिजीम हुआ करता था, जार हुआ करता था वहां। जार का स्पेलिंग होता है ऐसे करके या टी जेड ऐसा करके, जार, ऐसे जार रखते हैं हम, मतलब लिखते हैं। वहां के सम्राट को जार कहा जाता था। तो वहां जारिस्ट रिजीम था। तो जारिस्ट रिजीम ने तो इसमें पार्टिसिपेशन किया, लेकिन थोड़ा बहुत अगर आपको वर्ल्ड हिस्ट्री का नॉलेज है तो आपको पता है कि 1917 में रशिया में क्या हुआ? 1917 में रशिया में क्या हुआ? बताइए कोई।
Russian revolution sir.
Russian revolution.
हाँ है ना, रशियन रेवोल्यूशन हुआ, बॉल्शेविक रेवोल्यूशन कहते हैं उसको, बॉल्शेविक क्रांति या रशियन रेवोल्यूशन आप बोलिए, बॉल्शेविक रेवोल्यूशन होता है वहां। और पावर में कौन आ जाता है? लेनिन आ जाते हैं। और आपको अगर पता होगा, मार्क्सिज्म कभी भी युद्ध का सपोर्ट नहीं करता। मार्क्सिज्म इनफैक्ट स्टेटलेस और सोसाइटी, स्टेटलेस और क्लासलेस सोसाइटी की बात करता है। तो युद्ध में जो है तुरंत विड्रॉ कर लिया, युद्ध से जो है रशिया विड्रॉ कर लिया, सोवियत यूनियन बना बाद में जाकर, रशिया ने लेनिन के शासन में विड्रॉ कर लिया। तो युद्ध से तो ये पहले चला गया, 1917 में ही निकल गया बाहर में। अब अमेरिका बेचारा लड़ा अंतिम अंतिम तक। अब यहाँ पर वुड्रो विल्सन बहुत चिंता में थे बेचारे, वुड्रो विल्सन टेंशन में थे कि ये यूरोपियन पावर लोग बड़ा पागल है, ये लोग फिर लड़ेगा, फिर ऐसा गलती करेगा कि हमको फिर युद्ध में कूदना पड़ेगा। तो क्यों ना इन लोगों के लिए कोई ऐसा काम कर दिया जाए, ऐसा कोई सलाह दे दिया जाए जिससे इनके बीच में युद्ध ही ना हो। क्योंकि ये युद्ध के बाद ना पूरा दुनिया जो है वो काफी ज्यादा ऑब्सेस्ड थी पीस को लेकर। दुनिया बहुत चिंतित थी कि किस तरह से दुनिया में हम शांति कायम करें, क्योंकि जितना इसमें मार काट खून खराबा हुआ दुनिया ने अपने जीवन में कभी देखा ही नहीं था, कभी लाइफ में नहीं देखा था, कभी भी नहीं देखा था लाइफ में। तो अगर आप इतना खून खराबा मारपीट देख लें तो आप चाहेंगे ना कि शांति में हम लोग जिए। पता नहीं किसका घर पे कब बॉम्ब गिर जाए, बेचारा अपना टेंशन में जी रहा है, रात में सो नहीं रहा है कि पता नहीं बॉम्ब गिरा देगा, कब मर जाएंगे पता नहीं चलेगा। पता नहीं किसके घर का व्यक्ति को सोल्जर में चल के रिक्रूट कर दे, सेना वाला, कौन कब मर जाए किसको पता। तो जो आम नागरिक है ना, ये सब चीजें नहीं चाहते। आम नागरिक को एक शांतिपूर्ण जीवन चाहिए। वो लोग ऑब्सेस्ड थे कि नहीं, हमें तो शांति क्रिएट करना पड़ेगा, शांति लाना पड़ेगा यूरोप में। ये युद्ध कब तक चलेगा, ऐसे कब तक यूरोपियंस आपस में लड़के एक दूसरे का जान लेते रहेंगे। और वुड्रो विल्सन ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया। ट्रीटी ऑफ वर्साई जो है वर्सलीज हुआ, वर्साइल की संधि हुई जो है 1919 में, और वर्साइल की संधि में जो है वुड्रो विल्सन पार्टिसिपेट करते हैं। ये आपका वर्ल्ड वार वन को एंड कर देता है। हाँ, ये वो अलग बात है कि वर्ल्ड वार टू का कारण भी रहता है, क्योंकि जिस तरह से आपका पास्ट में फ्रांस को अपमान किया गया था जर्मनी के द्वारा, उसी तरह से वर्ल्ड वार वन में ट्रीटी ऑफ जो वर्सलीज होता है उसमें जर्मनी का अपमान किया जाता है फ्रांस के द्वारा, और इसका बदला जो है बाद में हिटलर लेने की कोशिश करता है, सपोर्ट भी मिलता है, और बाद में आप जानते ही इतिहास को। तो वुड्रो विल्सन ने ना यूएस कांग्रेस में, यूएस माने अपना वहां कांग्रेस में, अपना पार्लियामेंट में 14 पॉइंट स्पीच देते हैं। तो 14 पॉइंट स्पीच किससे रिलेटेड है? वुड्रो विल्सन से, ध्यान में रखिएगा। और वुड्रो विल्सन जो है कहते हैं कि यूरोपियन नेशंस को आपस में मामलों को जो है ना बैठ कर सॉर्ट आउट करना चाहिए। ये ऐसे बार बार लड़ाई करेंगे और हमें भी लड़ाई में कूदना पड़ेगा, तो ये ना हमारे लिए ठीक है ना उनके लिए ठीक है। और वुड्रो विल्सन जो है ना इन्हीं का ब्रेन चाइल्ड है, इन्हीं का दिमाग का उपज है लीग ऑफ नेशन। आपने लीग ऑफ नेशन का नाम सुना है? तो लीग ऑफ नेशन का कॉन्सेप्ट वुड्रो विल्सन ने ही दिया था। वुड्रो विल्सन ने क्या कहा लीग ऑफ नेशन में? तो लीग ऑफ नेशन के कॉन्सेप्ट में वुड्रो विल्सन ने कहा कि एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन बनाएंगे यूरोप के लिए, यूरोपियन पीपल के लिए, जहां लोग आपस में बैठकर अपने मामले को सुलझा सकें। ये इसको प्रिकर्सर माना जाता है यूनाइटेड नेशन का। आज जो संयुक्त राष्ट्र है, संयुक्त राष्ट्र का ये आपका प्रिकर्सर है, एंसिस्टर है, मान सकते हैं, पूर्वज रहा। तो लीग ऑफ नेशन को कब बनाया गया? लीग ऑफ नेशन को 1919 में बनाया गया। ये चीज समझ में आया आप लोगों को क्यों बनाया गया? क्योंकि यूरोप में शांति व्यवस्था कायम की जाए। अमेरिका ने सजेशन तो दिया इसको बनाने का, लेकिन अमेरिका खुद इसका पार्ट नहीं था। ये भी इसके फेलियर का बहुत बड़ा रीजन है, क्योंकि बहुत बड़े बड़े देश इसका पार्ट नहीं बने, तो इसीलिए लीग ऑफ नेशन फेल हो गया। क्यों फेल हो गया? क्योंकि लीग ऑफ नेशन को बनाया गया था कि वर्ल्ड वार वन के जैसा जो है कोई दूसरा वार ना हो फ्यूचर में, तो ये सक्सेसफुल हो गया? नहीं ना हुआ। वर्ल्ड वार टू हुआ था ना, कब से कब तक हुआ था? तो थर्टी नाइन से लेकर फोर्टी फाइव तक हुआ था, तो ये तो फेल ना हो गया। और फोर्टी फाइव में कितने अक्टूबर के दिन? ट्वेंटी फोर अक्टूबर के दिन क्या बनाया हमने? यूनाइटेड नेशंस। डेट भी इंपॉर्टेंट है, चौबीस अक्टूबर नाइनटीन फोर्टी फाइव क्या बनाया? यूनाइटेड नेशन हमने बनाया, ताकि द्वितीय विश्व युद्ध जैसा कुछ ना हो। तो अभी तक तो सफल है ना यूनाइटेड नेशन कुछ हद तक। तृतीय विश्व युद्ध तो अभी हुआ नहीं है और आशा करते हैं नहीं ही हो, क्योंकि होगा तो एक दूसरे को पूरा का पूरा जो ह्यूमन कम्युनिटी है एक दूसरे को खत्म कर देगा। इतने परमाणु हथियार है कि पूरे धरती को कई बार खत्म किया जा सकता है, तो ना हो तो वही बेहतर। तो वुड्रो विल्सन का आपका फोर्टीन स्पीच जो था, फोर्टीन पॉइंट स्पीच, इसमें वुड्रो विल्सन ने बहुत सारी बातें बोली शांति व्यवस्था कामिंग जो है कायम करने के लिए। ओके, ये चीज समझ में आया। वुड्रो विल्सन जो है वो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की स्थापना करना चाहते थे। किस चीज की स्थापना करना चाहते थे Woodrow Wilson? New world order की स्थापना करना चाहते थे, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की। तो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की हम फीचर समझें उससे पहले ये तो समझना पड़ेगा कि लीग ऑफ नेशन से पहले वुड्रो विल्सन क्या मानते हैं कि कोई ओल्ड वर्ल्ड ऑर्डर रहा होगा। जब ओल्ड वर्ल्ड ऑर्डर रहेगा तब ना आप न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जो है उसको एस्टैब्लिश कीजिएगा।
जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हम लोग कहते हैं न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, तो कुछ ओल्ड पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन रहा होगा तब ना आज न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का बात कर रहे हैं हम लोग, समझ रहे हैं बात को। तो ओल्ड वर्ल्ड ऑर्डर क्या था? तो ओल्ड वर्ल्ड ऑर्डर को हम लोग वेस्टफेलियन वर्ल्ड ऑर्डर कहते हैं। वेस्टफेलियन वर्ल्ड ऑर्डर जो ट्रीटी ऑफ वेस्ट जो है फिलिया के टाइम से ही हुआ था। वेस्टफेलियन वर्ल्ड ऑर्डर क्या है? तो यहाँ पर यूरोपियन पावर इस समय इस वेस्टफेलियन वर्ल्ड ऑर्डर में एक दूसरे से हमेशा लड़ते रहते थे, ये फीचर था। मैंने आपको बहुत सारे एग्जाम्पल दिए, थर्टी ईयर वॉर, उसके बाद स्पेनिश वॉर ऑफ सक्सेशन, और पता नहीं कितने सारे वार हुए, वर्ल्ड वार वन, ये सब हुए ही। तो वेस्टफेलियन वर्ल्ड ऑर्डर में यूरोपियन पावर जो थे आपस में कॉन्स्टेंटली लड़ा करते थे। यहाँ बैलेंस ऑफ पावर को कॉमन सेंस माना जाता था। जैसे सांस लेना कॉमन सेंस होता है, balance of power common sense होता है। और बैलेंस ऑफ पावर क्या होता है, शक्ति संतुलन क्या होता है? तो बैलेंस ऑफ पावर होता है दो तरह से। सबसे पहले तो ये समझिए, पहले मैं बता देता हूं कि बैलेंस ऑफ पावर क्या है, और ये रियलिज्म के लिए बहुत इंपॉर्टेंट भी है आपके लिए। हम लोग कभी-कभी इसको सिंपली बीओपी कह देते हैं। ये किसका कॉन्सेप्ट है? रियलिज्म का कॉन्सेप्ट है। रियलिज्म अभी हम आप लोगों को पढ़ाएंगे थ्योरी में, realism, liberalism, constructivism, critical theory, post modernist theory, English school, बहुत सारे थ्योरीज हैं। कोपनहेगन स्कूल हो गया, फ्रैंकफर्ट स्कूल हो गया, जिसको क्रिटिकल स्कूल भी कहा जाता है। तो ये सब चीज़ें हम लोग अभी पढ़ेंगे आईआर में, अभी लंबा क्लास चलेगा। बैलेंस ऑफ पावर क्या होता है? तो बैलेंस ऑफ पावर होता है शक्ति संतुलन। मानना यह है रियलिस्ट लोगों का कि शक्ति संतुलन होगा ना तो युद्ध नहीं होगा। शक्ति संतुलन का क्या मतलब है? शक्ति संतुलन का मतलब है कि अगर हमको पता रहेगा ना कि सामने वाला मेरे इतना ही ताकतवर है या मेरे आसपास है, तो हम उससे लड़ाई करने नहीं जाएंगे और सामने वाला भी नहीं आएगा, क्योंकि पता है कि सामने वाला का भी हम मुंह ना फोड़ सकते हैं अच्छे से, और सामने वाला भी मेरी पिटाई कर सकता है, मेरा भी मुंह नाक फोड़ सकता है। तो बैलेंस ऑफ पावर में प्रॉब्लम क्या होता है ना कि म्यूचुअली अश्योर्ड डिस्ट्रक्शन होता है, मतलब दोनों एक दूसरे को हानि पहुंचा सकते हैं। तो बैलेंस ऑफ पावर क्या होता है? शक्ति संतुलन। अब देश शक्ति संतुलन कैसे बनाते हैं? तो देश शक्ति संतुलन बनाते हैं दो तरीके से, एक इंटरनली और एक एक्सटर्नली। अब देखिए, इंटरनेशनल रिलेशन को सबसे आसान समझने का तरीका होता है, हर एक स्टेट को, हर एक नेशन को एक व्यक्ति के जैसा देखिए, इंडिया पाकिस्तान ऐसा करके एक व्यक्ति के जैसा, और व्यक्ति का जैसा नेचर होता है ना उसके बारे में सोचिए। आप पूरा इंटरनेशनल रिलेशन समझ जाएंगे, आप खुद से एक आध थ्योरी बता देंगे, बिना पढ़े बता देंगे। ये आपका कमाल है। बस आप एक नेशन स्टेट को एक इंडिविजुअल, एक व्यक्ति के जैसा दिमाग में रखिए कि एक व्यक्ति है। तो balance of power common life में हम लोग कैसे करेंगे?
अगर सामने वाला दुश्मन अगर हमसे मजबूत है, अगर बाहुबल में, तो इंटरनली हम बैलेंस ऑफ पावर कर सकते हैं। कैसे? तो जिम जाके कर सकते हैं। अब I don't know protein powder कितना वर्क करता है ताकत बढ़ाने में, बट प्रोटीन पाउडर खा के कर सकते हैं, है ना। जिम जाइए, प्रोटीन पाउडर खाइए, एक्सरसाइज कीजिए, अच्छा हेल्दी डाइट लीजिए, तो इंटरनली जो है आप बैलेंस ऑफ पावर क्रिएट कर सकते हैं अपने अंदर। सामने वाला जो ताकतवर बंदा है, आपका दुश्मन है, उसके इतना पावर कर सकते हैं, और वो देखेगा कि अच्छा इसके भी बाइसेप्स हो गए, इसके भी शोल्डर ठीक ठाक है, इसका भी एक पंच हमें धराशायी कर सकता है, तो वो लड़ने नहीं आएगा आपसे। और अगर आप बहुत पतले दुबले हैं, बहुत स्किनी हैं, तो क्या कीजिएगा, एक्सटर्नली आप बैलेंस ऑफ पावर मेंटेन कीजिएगा। उसके लिए क्या कीजिएगा, कुछ दोस्तों के साथ हमेशा रहिएगा, दो तीन दोस्तों के साथ, जिससे वो लड़े नहीं आपसे, क्योंकि आप दो तीन दोस्तों के साथ हैं तो उसको पता है कि अगर इसको मारेंगे तो तीनों मिलके मारेगा, तो तीनों को तो नहीं हरा सकते हम एक साथ। तो एक्सटर्नली ऐसा हो सकता है। तो अब कंट्रीज में यही एग्जाम्पल लगा दीजिए दोबारा से। इंटरनली वो लोग बैलेंस ऑफ पावर कैसे करेगा, तो हम लोग जिम जाके बनाएंगे, खाना खा के बनाएंगे, वो लोग ज्यादा से ज्यादा हथियार रख के करेगा, आर्म्स रेस, आर्म्स रेस से करेगा। इन और एक्सटर्नली कैसे करेगा, तो दोस्त बनाता है तो उसको क्या कहते हैं हम लोग, जब जब आपके नेशन स्टेट एक दूसरे का मित्र बनाते हैं तो उसको क्या कहा जाता है, अलायंस बना के, अपना गठबंधन बना के, है ना, अलायंस बनाएगा और एक्सटर्नली अपना पावर बढ़ाएगा। अब मान लीजिए दो तीन देश है तो अब दिक्कत का बात नहीं है, अब सामने वाला नहीं लड़ाई करेगा। हाँ, पर दोस्त भी मजबूत होना चाहिए, ऐसा नहीं कि दो तीन कमजोर कमजोर दोस्त आ गया, पता चला कि वो सामने वाला ग्रेट खली है तो पांचों को मारेगा मिलके। तो जो अलायंस है, अलायंस ऐसा रखिए इतने लोगों का कि सामने वाले दुश्मन की बराबरी में हो, तब दुश्मन नहीं लड़ेगा आपसे। वरना आपका अलायंस कमजोर है, कमजोर लोग हैं ग्रुप में, तब तो फिर मारेगा कि अरे ये लोग क्या, तो तीनों को मारेंगे एक साथ जाके, मारेगा फिर। तो इस तरह से काम चलता है। तो बैलेंस ऑफ पावर आप लोगों को समझ में आया। बैलेंस ऑफ पावर जो है शक्ति संतुलन होता है, जहां एक कंट्री अगर अपना आर्म्स बढ़ाता है तो दूसरा कंट्री भी उसको मेंटेन करने के लिए अपना आर्म्स बढ़ाता है। ये बढ़ाएगा तो ये भी बढ़ाएगा, दोनों ऐसे। पाकिस्तान में चिकन बारह सौ रुपए किलो मिल रहा है, दूध पांच सौ रुपए लीटर मिल रहा है, लेकिन वो लोग न्यूक्लियर वेपन बनाएगा ही। यहाँ अगर इंडिया अपाचे हेलीकॉप्टर खरीदेगा तो उसको भी कुछ चाहिए। बैलेंस ऑफ पावर बड़ा इंपॉर्टेंट है, हम बताएंगे क्यों इंपॉर्टेंट है, और इससे कोई बच भी नहीं सकता बैलेंस ऑफ पावर से जब हम रियलिज्म पढ़ाएंगे तो। अच्छा आप बताइए, एक मनुष्य के लिए सबसे इंपॉर्टेंट उसके लाइफ में क्या होता है? सबसे important, what is what is most important in your life? अगर आपके जिंदगी के बारे में पूछा जाए तो सबसे जरूरी आपके जिंदगी में क्या होगा, या एक देश के जिंदगी में?
एनी आइडिया? आप किस चीज को सबसे ज्यादा प्रायोरिटी देंगे अपने जिंदगी में? आप अपने जिंदगी को ही सबसे ज्यादा प्रायोरिटी देंगे, क्योंकि हम लोग झारखंड में कहावत कहते हैं कि ना रही जीव तो कौन खाई घी। मतलब अगर इंसान ही नहीं रहेगा तो खाएगा कौन? मतलब अगर जीव ही नहीं रहेगा तो घी कौन खाएगा? If there is no person then who is going to eat the ghee और बटर? सबसे पहले तो अपने आप को जिंदा रखना है ना। तो रियलिस्ट लोग कहता है कि सबसे इंपॉर्टेंट जैसे एक व्यक्ति के लिए होता है जिंदा रहना, सर्वाइवल। जैसे मेरा चेस्ट पेन हुआ तो मेरे सर्वाइवल पर खतरा आया, तो हम सोच रहे थे कि हमको नेट का क्लास लेना है या क्या लेना है। अरे पहले अपना जिंदगी बचे भाई, क्या प्रॉब्लम हो रहा है आदमी वो देखेगा। अब सर्वाइवल के बाद दूसरा चीज क्या है कि ये सर्वाइवल मेंटेन रहे, आज जिंदा है कल भी जिंदा रहे। इसके लिए क्या होता है, सिक्योरिटी। समझ रहे हैं ना? तो सर्वाइवल सबसे इंपॉर्टेंट है एक नेशन स्टेट के लिए भी। पाकिस्तान रहेगा तब ना पाकिस्तान के लोग रहेंगे। पाकिस्तान रहेगा कैसे? जब बाकी आसपास के कंट्रीज के बराबरी का वो रहे कम से कम। क्योंकि आज रशिया यूक्रेन पर हमला कर सकता है तो कल पता नहीं आज के 200 साल बाद क्या हो, किसका क्या मन में आए, किसकी क्या दुश्मनी किसके साथ हो जाए, कौन हमला कर दे, कौन कब्जा कर ले, कंट्री ही नहीं रहेगा। तो एक नेशन स्टेट के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है उसका सरवाइव करना। समझ में आया ये बात? अच्छा चलिए, तो हम अभी ओल्ड वर्ल्ड ऑर्डर या वेस्टफेलियन वर्ल्ड ऑर्डर का बात कर रहे थे। तो ओल्ड वर्ल्ड ऑर्डर या वेस्टफेलियन वर्ल्ड ऑर्डर में जो यूरोपियन पावर्स थे वो कॉन्स्टेंटली एक दूसरे के साथ लड़ाई किया करते थे। कहते थे कि बैलेंस ऑफ पावर क्या है, तो बैलेंस ऑफ पावर एक कॉमन सेंस है, ये तो होना ही होना चाहिए। और बैलेंस ऑफ पावर दो तरह से मेंटेन कर सकते हैं, एक इंटरनली मेंटेन कर सकते हैं और एक एक्सटर्नली हम लोग अलायंस बनाकर मेंटेन कर सकते हैं। इतना समझ में आ गया? अब देखिए, ये जो आपका ओल्ड वर्ल्ड ऑर्डर है ना, इसको हम लोग एक और नाम से जानते हैं, बॉल बिलियर्ड। बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है बिलियर्ड मॉडल। आप लोग बिलियर्ड जानते हैं ना, या क्या इसको पढ़ा जाता है? लाइक बहुत बड़ा सा टेबल होता है, छोटा छोटा बॉल रखा रहता है, ऐसे स्टिक से करके उसको मारते हैं कैरम बोर्ड के तरह, तो उसी खेल को बिलियर्ड कहा जाता है। तो बॉल बिलियर्ड मॉडल कहा जाता है। इसका मतलब कि आप अगर उस टेबल को देखिएगा, वहां बॉल देखिएगा, तो ये बॉल समझ लेते हैं ब्रिटेन है, एक बॉल फ्रांस है। तो ये लोग आपस में टकराते रहता था, जैसे बॉल जो है बिलियर्ड में टकराते रहता है वो गेम में, इसी तरह से। तो इसीलिए जो वेस्टफेलियन वर्ल्ड ऑर्डर है इसको क्या कहा जाता है, बॉल बिलियर्ड मॉडल। और इसको किसने दिया है, तो आर्नोल्ड वेल्फर्स का ये कॉन्सेप्ट है। ओके, बॉल बिलियर्ड मॉडल या बिलियर्ड बॉल मॉडल बात एक ही है। आपको किसने दिया है? आर्नोल्ड वेल्फर्स ने दिया। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है नेट में, ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। और ऐसी क्वेश्चन पूछता है आपको तो पता ही होगा, आप लोग नेट वेट एक आध बार दिए हैं तो समझ में आ, आ ही गया होगा पैटर्न, राइट। अब ये बॉल बिलियर्ड मॉडल का क्या क्या खासियत है बिलियर्ड बॉल मॉडल का, तो यहाँ कोई भी सुपर पावर नहीं है, बहुत सारे ग्रेट पावर है। ब्रिटेन भी अपने आप में ग्रेट पावर, फ्रांस भी ग्रेट पावर, जर्मनी भी ग्रेट पावर है अपने आप में, राइट। कोई भी एक दूसरे को हरा सकता है, इटली भी ग्रेट पावर। तो बॉल बिलियर्ड मॉडल में कोई भी सुपर पावर नहीं है, ग्रेट पावर्स का कॉन्सेप्ट है। अभी हम धीरे धीरे इसी बॉल बिलियर्ड मॉडल में वापस आ रहे हैं, वापस आ रहे हैं धीरे धीरे करके। ये फिर से इतिहास अपने आप को दोहराएगा कुछ सालों में, आप देखिएगा फिर से इसी तरह का काम हो रहा है। कोई एक सुपर पावर नहीं होता है, ओके। जैसे मैं आपका कोल्ड वॉर खत्म होने के बाद एक सुपर पावर हो गया था, ओके। बॉल बिलियर्ड मॉडल में कोई भी वर्ल्ड गवर्नमेंट नहीं होता है या कोई इंटरनेशनल एक्टर नहीं होता है। वर्ल्ड गवर्नमेंट की तो बात छोड़ें, कोई इंटरनेशनल एक्टर, इंटरनेशनल एक्टर का मतलब कोई ऐसा ऑर्गेनाइजेशन भी नहीं होता है जहां एक कॉमन प्लेटफॉर्म पर आकर लोग या कंट्रीज एक दूसरे के प्रॉब्लम्स को डिस्कस करके उसको सुलझा सकें। और क्योंकि यहाँ कोई वर्ल्ड गवर्नमेंट नहीं है, इनफैक्ट इंटरनेशनल एक्टर भी नहीं है, तो इसीलिए आपका कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करना ये बहुत टफ है कंट्रीज के बीच में। और क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करना टफ है, वहां एनार्की का सिचुएशन आ जाता है। एनार्की का सिचुएशन जब आ जाता है तो उसी से युद्ध होता है। अब थोड़ा सा हम एनार्की के बारे में कॉन्सेप्ट डिस्कस कर लेते हैं। एनार्की का कॉन्सेप्ट किससे रियलिज्म में लिया गया है जी? ये भी रियलिज्म का कॉन्सेप्ट है। Who talks about anarchy in realism? From whom this concept has been borrowed? Which thinker? कोई बताइए। अरे मालिक की तो फिफ्थ कौन?
Kenneth Waltz.
के, Kenneth Waltz.
Kenneth Waltz.
पर उससे पहले भी ना बात किए हैं, मॉर्गेनथाउ भी तो।
मॉर्गनथाउ मॉर्गनथाउ सर और इंडिया में देखा जाए तो फिर कौटिल्य भी बात करते थे। स्टेट से पहले।
अच्छा, वेरी गुड, सत्य प्रकाश का आंसर सही है। हॉब्स से ये कॉन्सेप्ट बोरो किया गया, सबसे पहली बार हॉब्स ने ये बात बोला। हाँ, कौटिल्य भी करते थे, इसका बात है ना, वो अलग बात है, पर वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट्स में देखा जाए तो हॉब्स ने सबसे पहली बार एनार्की की बात की। उनका आप जानते हैं ना, स्टेट ऑफ नेचर हॉब्स का क्या था? स्टेट ऑफ नेचर में एनार्की थी, लोग एक दूसरे से लड़ाई झगड़े करते रहते थे। अब अभी तो हम हॉब्स डिटेल में नहीं पढ़ाएंगे क्योंकि हम लोगों को पढ़ना ही है अपने सिलेबस में, तो शॉर्ट में इतना समझिए ना कि आज हमारे घर में पिताजी हैं, तो आज हमारे घर में पिताजी हैं तो अगर तीन चार भाई हैं तो तीन चार भाई किसी एक चीज के लिए लड़ रहे हैं तो पिताजी डांट के शांत करा देंगे।
ठीक है ना? तो एनार्की खत्म हो जाएगा। एनार्की का मतलब अराजकता नहीं होता है कि कोई युद्ध कर रहा है। देखिए, एक स्टेटमेंट है बहुत इंपॉर्टेंट जो कि हम लोग इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में यूज करते हैं, anarchy is not necessarily the situation of chaos. Anarchy का मतलब जो है कियोस नहीं होता है कि एक दूसरे का सर मार के फोड़ दी, एक दूसरे को पीट पाट दी, ऐसा कुछ नहीं। एनार्की का मतलब होता है सिंपल शब्दों में कि कोई सेंट्रल अथॉरिटी नहीं है, कोई सेंट्रल अथॉरिटी नहीं है, केंद्र सत्ता नहीं है जो कि बाकी लोगों के बिहेवियर को कंट्रोल कर सके। आज अगर झारखंड और बिहार का पुलिस आपस में लड़ाई करने लगे जी, गोली वोली कौन चलाया था आसपास? अभी आसाम और मिजोरम वाला का हुआ था, किसका हुआ था अभी कि मेघालय वाला का भी आपस में फायर हुआ था ना दो स्टेट के पुलिस के बीच में हाल फिलहाल में। अगर कोई उधर है नॉर्थ ईस्ट से तो बता सकते हैं, मैं मिस कर रहा हूँ कौन सा स्टेट था। ओके, तो आज अगर झारखंड बिहार में अगर ऐसे पुलिस लोग लड़ाई करने लगे आपस में, तो इनको रोकने वाला कोई है कि नहीं है? रोकेगा कोई कि नहीं रोकेगा? तुरंत आर्मी और सीआरपीएफ को बुलाएगी केंद्र सरकार और सबको पहले तो दो दो डंडा लगवाएगी, तुरंत शांत हो जाएंगे, एक दो दिन समय लगेगा, तुरंत शांत हो जाएंगे, है ना। तो बिहार झारखंड का पुलिस आपस में लड़ाई करेगा तब तो ऊपर में उनके पिताजी बैठे हुए हैं उनको रोकने के लिए। लेकिन वही अगर इंडिया का आर्मी और पाकिस्तान का आर्मी आपस में लड़ाई करने लगे तो उनको कौन रोकेगा? क्योंकि कंट्रीज सोवरेन है, मैंने आपको बताया मॉडर्न स्टेट जो होता है वो सोवरेन होता है, संप्रभु होता है, वो किसी के डिसीजन नहीं मानता। यूनाइटेड नेशन के भी डिसीजन नहीं, यूनाइटेड नेशन के डिसीजन जो है वो भी नॉन बाइंडिंग है, इस चीज को ध्यान में रखिएगा। अगर बाइंडिंग होता तो रशिया हमला करता यूक्रेन पर। औकात ही क्या है यूनाइटेड नेशन की, मतलब बहुत इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म है, उसको हम लोग नजरअंदाज नहीं कर सकते। पर ये दिमाग में अगर आप लोगों का आता होगा कि नहीं यूनाइटेड नेशन है, युद्ध नहीं होगा, रोक लेगा, ऐसा कुछ नहीं है। International laws are non binding on the states. अंतरराष्ट्रीय कानून जो है वो राज्यों पर लागू नहीं होते, राज्य संप्रभु होते हैं। जब तक कोई राज्य अंतरराष्ट्रीय कानून पर साइन नहीं किया, अपने पार्लियामेंट में उसको रेटिफाई नहीं किया, तब तक वो लागू नहीं होगा किसी राज्य पर। और रेटिफाई कर लिया, साइन भी कर लिया, तो फिर भी आप बलपूर्वक उस पर लागू नहीं करवा सकते, वो अपने मर्जी से लागू करेगा, मोरालिटी के बेसिस पर, नैतिकता के बेसिस पर कि हाँ भाई हम ये ट्रीटी साइन किए हुए हैं तो नैतिकता के बेसिस पर दुनिया का क्या क्या कहेगा, जग हंसाई होगी हमारी कि हम लोग अच्छे डेमोक्रेसी नहीं है, सबको अपने आप को डेमोक्रेसी दिखाना चाहता है, तो इसलिए कोई अंतर्राष्ट्रीय कानून जो है वो मानेगा नहीं ही मानेगा अंतर्राष्ट्रीय कानून तो क्या हो जाएगा। रशिया ने जो है वो समझौता किया था यूक्रेन के साथ कि तुम अपना न्यूक्लियर बॉम्ब सब खत्म कर दो, हम तुम्हारी रक्षा करेंगे, 1993 के 1994 के समझौते के टाइम में। और अभी रशिया अपना समझौता खुद तोड़कर यूक्रेन पर हमला कर दिया।
तो इसीलिए तीसरा चीज रियलिज्म लोग बात करते हैं, कोई नहीं है अपना। जैसे इंसान के टर्म्स में समझिए, खाली हाथ आए थे खाली हाथ जाएंगे, कोई नहीं अपना, बस वो भगवान उस खुदा को छोड़ के कोई नहीं साथ जाएगा। पैदा भी अकेले हुए हैं और मरेंगे भी तो अकेले जाएंगे शमशान में। हाँ, मे भी लोग छोड़ने जरूर जाएं, पर कोई साथ नहीं देगा हमारा। उसी तरह से स्टेट्स का भी कोई साथ नहीं देता। इसीलिए तीसरा आता है सेल्फ हेल्प, अपना मदद खुद करना है, अपना हाथ जगन्नाथ। समझ रहे हैं बात को? और इसी को कहा जाता है the concept of three S in international relation, in the theory of realism. Realism three S के कॉन्सेप्ट की बात करता है, सर्वाइवल, सिक्योरिटी और सेल्फ हेल्प की। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो एनार्की का कॉन्सेप्ट हॉब्स से लिया गया। एनार्की का क्या मतलब है कि स्टेट के बिहेवियर को कंट्रोल करने के लिए, उसके एक्शन को कंट्रोल करने के लिए ऊपर में कोई वर्ल्ड गवर्नमेंट नहीं है। आज अमेरिका और रशिया लड़ाई करेगा, इंडिया पाकिस्तान लड़ाई करेगा, तो कोई वर्ल्ड गवर्नमेंट नाम की अथॉरिटी नहीं बैठी हुई है जो कि दोनों को रोक दे कि मत लड़ाई करो। ये लोग संप्रभु हैं अपने आप में। हाँ, यूनाइटेड नेशन एक प्लेटफॉर्म है जो समझौता कराने की कोशिश कर सकता है, पर अंतिम में तो समझौता इन्हीं को करना पड़ेगा और यूनाइटेड नेशन कुछ नहीं कर सकता। The laws are not binding on the states, the international laws, they are not binding. हाँ, the states are following them just morally, but not by the fear of coercion that if I'm not go-, uh, if, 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 if I'm not going to follow this law, somebody is going to punish me. No, there is no fear of punishment at all in the mind of any nation state. No, not at all. और अब तो काटसा भी काम नहीं करता है अमेरिका का। यहाँ, यहाँ तक सबको समझ में आ गया? तो ये वर्ल्ड, ये जो था ओल्ड वर्ल्ड ऑर्डर था, राइट? एक सेकंड बस दीजिएगा। तो ये जो आपका ओल्ड वर्ल्ड ऑर्डर था, इसका तो आप सिचुएशन देखें क्या था ओल्ड वर्ल्ड ऑर्डर का सिचुएशन। यूरोपियन पावर्स जो थे कॉन्स्टेंटली आपस में लड़ाई करते थे, balance of power common sense हुआ करता था। इसको हम लोग बिलियर्ड बॉल मॉडल भी कहते हैं, आर्नोल्ड वेफर्स ने दे रखा है। आर्नोल्ड वेफर्स कहते हैं कि कोई सुपर पावर नहीं था, बहुत सारे ग्रेट पावर्स थे। इसका कैरेक्टरिस्टिक है कि कोई वर्ल्ड गवर्नमेंट भी नहीं था, कोई इंटरनेशनल एक्टर भी नहीं था। वर्ल्ड गवर्नमेंट तो आज भी नहीं है, पर एक इंटरनेशनल एक्टर को बनाने की कवायद की गई, कोशिश की गई एक व्यक्ति के द्वारा, और वो व्यक्ति हैं वुड्रो विल्सन।
और वुड्रो विल्सन ने प्रपोज किया आपका लीग ऑफ नेशंस को। वुड्रो विल्सन ने कहा कि हमें कलेक्टिव सिक्योरिटी की जरूरत है। कलेक्टिव सिक्योरिटी का अभी हम कॉन्सेप्ट बताएंगे क्या होता है, कि हमें एक लीग ऑफ नेशन बनाने की जरूरत है जो कि आपका कलेक्टिव सिक्योरिटी के कॉन्सेप्ट पर होगा। दूसरा इन्होंने कहा कि हमें देशों के बीच में जो है मुक्त व्यापार को प्रमोट करना चाहिए। We should promote the free trade among the nation states, क्योंकि अगर आप आपस में व्यापार करेंगे आपकी बातचीत ज्यादा से ज्यादा होगी, और जो दो व्यक्ति आपस में बातचीत अधिक से अधिक करते हैं, व्यक्ति के तौर में ही सोचे आप, आप देश से बस वहां पे सब्सटीट्यूट कर दे, राइट। तो दो व्यक्ति आपस में जब बातचीत करते हैं तो उनकी दूरियां कम होती है। इसी तरह फ्री ट्रेड करेंगे तो काम ठीक चलेगा। फिर उसके बाद जो हाई सीज है, मतलब हाई सी का मतलब होता है एक ऐसा वाटर बॉडी जो कि किसी भी कंट्री के टेरिटोरियल जुरिडिक्शन में नहीं आता, किसी भी कंट्री के भूभाग में नहीं आता, उसको हाई सीज कहा जाता है। तो हाई सीज पर नेविगेशन हो आपका, ओके, डेमोक्रेसी प्रमोट हो। अगर ज्यादा से ज्यादा डेमोक्रेसी प्रमोट होगा तो आपस में देश नहीं लड़ेंगे। ये इमैनुअल कांत का कॉन्सेप्ट है। इमैनुअल कांत ने क्या कॉन्सेप्ट दिया है? परपेचुअल पीस का। परपेचुअल पीस के कॉन्सेप्ट में इमैनुअल कांत कहते हैं democracies do not fight among each others. जो आपके लोकतांत्रिक देश होते हैं आपस में युद्ध नहीं करते। क्यों नहीं करते भाई युद्ध? क्योंकि लोकतांत्रिक देश जो है वो लोगों के विल से चलते हैं। The democracies are guided by the will of the people. The supreme will is in the hand of people and the government are not taking the arbitrary steps. Government arbitrary step नहीं लेता है। गवर्नमेंट जो है पहले देखेगा कि हमारी जनता क्या चाहती है। और इमैनुअल कांत का यहां तक मानना था, जनता जो है ना वो कभी युद्ध नहीं चाहती। जनता को पता है कि एक माँ जो है अपना बेटा खोएगी, एक पत्नी जो है अपना पति खोएगी, एक बच्चा अनाथ होगा। जनता को पता है युद्ध के क्या नुकसान है। जनता कभी नहीं चाहेगी कि युद्ध हो। जनता को पता है महंगाई बढ़ेगी युद्ध से। जनता समझदार होती है डेमोक्रेसीज में, एडुकेटेड होती है। और ये प्रॉब्लम्स को जब जनता देखेगी तो जनता जो है अपने सरकार को कभी युद्ध के लिए जो है वो प्रमोट नहीं करेगी। अगर सरकार युद्ध करना भी चाहे तो सरकार को पीछे बैक कर लेगी। और जब सभी कंट्रीज डेमोक्रेसी हो जाएंगे तो सब जगह ऐसा होगा, तो युद्ध होगा ही नहीं। पर देखा तो ऐसा जाता है कि जनता से तो बड़ा बेवकूफ है ही नहीं कोई धरती पर। जनता को बोल दिया जाता है कि ये मेरा दुश्मन है, वो मेरा दुश्मन है, जनता उन्हीं को दुश्मन मानने लगता है। और जनता जो है महंगाई और बेरोजगारी के मुद्दे को भूल जाता है। तो जनता तेज है इमैनुअल कांत जी, ऐसा तो हम बिल्कुल नहीं मानते अपने तरफ से।
समझ में आया? और लास्ट में ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्होंने राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन का बात किया। सबको अपने नियति को तय करने का अधिकार होता है। Everybody has the right to choose their destiny. एक देश भविष्य में क्या करना चाहता है, किधर जाना चाहता है, उसके लिए उसको अधिकार है। और राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन जो है ना, ये एंटी कॉलोनियल कॉन्सेप्ट है। मतलब ये कॉलोनियलिज्म और इंपीरियलिज्म को जो है, और जो एंटी इंपीरियलिस्ट भी है, मतलब यहाँ हमको कॉलोनियलिस्ट लिखना चाहिए था, एंटी इंपीरियलिस्ट। समझ में आया? यही आपका राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन से आज बहुत सारे कंट्रीज को इंडिपेंडेंस मिला। क्योंकि ब्रिटिश क्यों तय करेंगे भारत की नियति कैसी होगी, what would be the destiny of India. Bharat भाग्य विधाता, भारत अपने भाग्य का विधाता स्वयं है। और जब तक आप WhatsApp यूनिवर्सिटी पे नहीं पढ़े हैं कि रविंद्रनाथ टैगोर जी ने जो है सबसे पहली बार राष्ट्रगान जो है वो गाया था, और वो जॉर्ज फाइव के आदर में गाया था, उनको कह रहे हैं भाग्य विधाता। सर्कुलेट होता है मैसेजेस। अगर आप सही में हिस्ट्री पढ़े हैं ठीक ठाक बुकों से, तो आपको पता है भारत अपने भाग्य का विधाता खुद है, कोई दूसरा तय नहीं करेगा। यही तो नेशनल एंथम का मतलब होता है। The India is choose her destiny herself, no one will guide us that what would be our destiny. तो ये है राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन। जब हमें अपने डेस्टिनी को चुनने का अधिकार है तो हमें कोई गुलाम बना के क्यों रखे? तो ये राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन जो है ये एंटी कॉलोनियलिज्म और एंटी इंपीरियलिज्म का कॉन्सेप्ट है। लाइक ये कॉलोनियलिज्म को समाप्त करने की बात करता है, इंपीरियलिज्म को समाप्त करने की बात करता है। कॉलोनियलिज्म इंपीरियलिज्म में भी अंतर होता है, वो हम बाद में देखने की कोशिश करेंगे। इतना समझ में आ गया? तो वुड्रो विल्सन का चौदह पॉइंट में से पांच ऐसे पॉइंट है जो कि आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। ओके, आई होप यहां तक क्लियर हो गया। अब एक और कॉन्सेप्ट चलिए डिस्कस करते हैं हम लोग, कलेक्टिव सिक्योरिटी। कलेक्टिव सिक्योरिटी का कॉन्सेप्ट कहाँ पे आया था? League of Nations. Collective security का बात किसने किया था? Woodrow Wilson, then president of United States of America. Collective security के लिए एक टर्म का यूज जो है करा जाता है। एक second, one for all and all for one, एक सबके लिए और सब एक के लिए। ये कोटेशन किसका है? Any idea?
एनी आइडिया ये कोटेशन किसका है? ऐसा नहीं लगता है कॉमन सेंस से कि वुड्रो विल्सन का है। अगर ऐसा कॉमन सेंस से लगता होगा तो गलत सोच है आपकी। ये कोटेशन मॉर्गेनथाउ का है, सरप्राइजिंगली, सरप्राइज सरप्राइज सरप्राइज, ये मॉर्गेनथाउ का कॉन्सेप्ट है। अब आप बोलेंगे कि रियलिस्ट लोग तो कलेक्टिव सिक्योरिटी को मानते ही नहीं, तो मॉर्गेनथाउ ने ये कॉन्सेप्ट ऐसे क्यों बोल दिया? समझा रहा हूँ धीरे धीरे करके। सबसे पहले समझिए कि कलेक्टिव सिक्योरिटी होता क्या है। तो कलेक्टिव सिक्योरिटी होता है one for all and all for one. इसका मतलब क्या हुआ, मैं एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल लेता हूं। मान लीजिए लीग ऑफ नेशन है, लीग ऑफ नेशन का इसको लोन लोन हम लोग बोलते हैं आमतौर के भाषा में, लीग ऑफ नेशन है, ओके डन। अब लीग ऑफ नेशन में मान लेते हैं कि हंड्रेड कंट्रीज है, एक देश, दो देश, तीन देश, तीन देश, पांच देश, दस दस, ऐसे डॉट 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 करके सवा देश। समझ में आया? अब ये कलेक्टिव सिक्योरिटी का कॉन्सेप्ट क्या कहता है कि अगर दो देशों के बीच में लड़ाई होता है तो एक को हम लोग अग्रेसर डिक्लेयर करेंगे। क्या डिक्लेयर करेंगे? अग्रेसर डिक्लेयर करेंगे। अग्रेसर माने उस देश की गलती होगी। एग्जाम्पल देता हूं, चाइना और इंडिया के बीच में लड़ाई होता है और अगर लीग ऑफ नेशन रहता, सभी कंट्री लीग ऑफ नेशन के पार्ट रहते, कलेक्टिव सिक्योरिटी काम करता, और हाइपोथेटिकल एग्जांपल इंडिया और चाइना के बीच में युद्ध हो गया। अब इंडिया चाइना के बीच में युद्ध हो गया तो क्या होगा? युद्ध हो गया तो इसमें से किसी को हम लोग अग्रेसर बुलाएंगे। अग्रेसर उस देश को बुलाएंगे जिसमें गलती है, और गलती चाइना की ही मान लेते हैं, क्योंकि चाइना ही सबके धरती को बोलता है कि ये भी मेरा, ये भी मेरा। कुछ दिन में पाकिस्तान को भी क्लेम <laughs> करेगा कि इसका भी टेरिटरी मेरा। आप देखिएगा, मजाक नहीं करें, पचास साल रुक जाइए, ऐसा होने वाला है। ये मेरा प्रिडिक्शन है आज, ठीक है ना। तो चाइना अग्रेसर हो गया, तो अग्रेसर हो गया तो माने इसकी गलती है। तो कॉन्सेप्ट कहता है कलेक्टिव सिक्योरिटी का कि वन फॉर ऑल, एक व्यक्ति के लिए, लाइक एक नेशन के लिए सभी नेशन रहेंगे। तो इंडिया के लिए सब के सब अंठानवे नेशन इसको ऐड कर जाएंगे, अंठानवे नेशन इसका सपोर्ट करेंगे, क्योंकि टोटल इसमें कितना नेशन है, हंड्रेड नेशन है टोटल का टोटल। दो तो लड़ ही रहा था। अब अग्रेसर जो हुआ जिसमें गलती हुई उसके खिलाफ अंठानवे आ जाएंगे। तो ऐसा कोई लड़ना चाहेगा? ऐसा कोई लड़ेगा? बताइए। अगर हमको पता है कि सौ लोग हम लोग हैं, अगर दो लोग आपस में लड़ाई करेगा और गलती मेरा रहेगा तो निन्यानवे मिल के मारेगा, दो दो चार चार थप्पड़ भी लगाएगा मर जाएंगे। अगर ऐसा पता चल जाए तो आदमी गलती करेगा? नहीं करेगा ना। लेकिन ये यूटोपियन कॉन्सेप्ट है। Collective security is not a practical concept, बड़ा वाहियात सा कॉन्सेप्ट है। ये कॉन्सेप्ट ठीक है ही नहीं अपने आप में। क्यों ठीक नहीं है?
आज अगर चाइना और इंडिया में लड़ाई होता है, आज रशिया देगा इंडिया का साथ? है रशिया की औकात चाइना के खिलाफ खड़ा होने की? हिम्मत है? वियतनाम की है हिम्मत इंडिया जो है चाइना के खिलाफ खड़ा होने की? पाकिस्तान देगा इंडिया का साथ? नहीं देगा। आज रशिया में ना लोग खा भी रहे हैं तो चाइना के दया पे खा रहे हैं। आज चाइना बाप बन के बैठा हुआ है रशिया का। आप मत सोचिएगा कि रशिया हमारा मित्र है। इंडिया और चाइना में युद्ध होगा तो रशिया हमारा, लिख के ले लीजिए, कभी सपोर्ट नहीं करेगा। फॉरेन पॉलिसी पढ़ाऊंगा तो इसके बारे में डिस्कस करेंगे, कभी नहीं सपोर्ट करेगा, तीन जन्म में नहीं। अभी का जो सिचुएशन है, I can give in writing. करेगा क्या वियतनाम? करेगा। पाकिस्तान इंडिया के तरफ से लड़ेगा? होता है ऐसा? नहीं होगा ना, क्योंकि जो नेशन स्टेट्स होते हैं ना, सेल्फ इंटरेस्टेड होते हैं। एक मनुष्य कैसा होता है? स्वार्थी होता है, स्वार्थी। तो उसी तरह से जो देश होते हैं ना, उनका भी अपना स्वार्थ होता है, और उस स्वार्थ को क्या कहते हैं? उस स्वार्थ को कहा जाता है नेशनल इंटरेस्ट, राष्ट्रीय हित के नाम से जानते हैं। जैसे एक व्यक्ति के स्वार्थ को स्वहित कह सकते हैं, सेल्फ इंटरेस्ट कह सकते हैं, एक राज्य के हित को हम नेशनल इंटरेस्ट बुलाते हैं। और रियलिस्ट कहते हैं कि सभी के सभी नेशन स्टेट के जो आपके पॉलिसीज हैं वो सब नेशनल इंटरेस्ट से गाइडेड होते हैं। इंडिया भी किसी का भला वाला नहीं कर रहा है, अपना नेशनल इंटरेस्ट से गाइडेड है। ऐसा नहीं कि हम कोई एहसान कर रहे हैं किसी देश पर, कभी नहीं। कोई देश किसी के ऊपर एहसान नहीं कर सकता, कोई मनुष्य भी किसी के ऊपर एहसान नहीं कर सकता, सब स्वार्थ से गाइडेड है। रामायण में लिखा हुआ है ना, सुर नर मुनि के यही सब रीति, स्वार्थ लागही करही सब प्रीति। स्वार्थ के लिए एक दूसरे को जो है लोग जो है एक दूसरे से प्रेम रखते हैं। यहाँ तक जो है ना, माँ बेटे का भी प्रेम या किसी को भी प्रेम को देखिएगा, वो भी स्वार्थ पर टिका हुआ है। अगर हम स्पिरिचुअलिटी की बात करें, कहीं ना कहीं स्वार्थ है। मोह, माया, अब थोड़ा स्पिरिचुअल बातें हम कर रहे हैं, बट रियलिटी तो वही है। सेल्फ इंटरेस्ट से गाइडेड होता है हर एक नेशन। तो इंडिया भी किसी की मदद नहीं करता और इंडिया की भी कोई मदद नहीं करता। और सबसे इंपॉर्टेंट सेल्फ इंटरेस्ट क्या है नेशन के लिए? आपका सबसे इंपॉर्टेंट सेल्फ इंटरेस्ट क्या है? घर बनाना, गाड़ी बनाना, नौकरी लेना, ना सब है मेरे पास। सबसे इंपॉर्टेंट सेल्फ इंटरेस्ट है सर्वाइवल। जब हार्ट में पेन शुरू होता है ना, तो खतरा महसूस होता है। सिक्योरिटी, सेल्फ हेल्प। तो सर्वाइवल और सिक्योरिटी, ये दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं। सर्वाइवल आपका सबसे बड़ा स्वहित है। आप बंगला, गाड़ी, आप जितना रखना चाहें आप रखें, नौकरी ले लें, सबका लग भी जाएगा, पर सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए क्या है? सर्वाइवल। जिंदा ही नहीं रहिएगा तो क्या कीजिएगा नौकरी का और घर बंगला बना के? समझ रहे हैं बात को? तो इसीलिए कलेक्टिव सिक्योरिटी का कॉन्सेप्ट जो है उसमें दिक्कत यह है कि लोग अपने सेल्फ इंटरेस्ट से गाइडेड होते हैं, नेशन स्टेट अपने सेल्फ इंटरेस्ट से गाइडेड होते हैं। क्योंकि रशिया का सेल्फ इंटरेस्ट चाइना के साथ है, नेशनल इंटरेस्ट, पाकिस्तान का नेशनल इंटरेस्ट चाइना के साथ है, why they will help India, why they will take the side of India? Have the India taken the side of Ukraine in Ukrainian wars? Have India criticized Russia? No, we can't do that. हमारे 75% अभी भी हथियार है रशिया से बनाए हुए हैं, डिफेंस इक्विपमेंट। तो आप बोलेंगे तो खरीद तो लिया ना एक बार, क्या दिक्कत है? खरीद लिया तो मालिक उसका सर्विसिंग का जरूरत पड़ता है, उसके पार्ट्स का जरूरत पड़ता है। स्प्लेंडर खरीद लेते हैं तो काम नहीं चलता है ना, छह महीना बाद सर्विसिंग करना पड़ता है। सर्विसिंग अपने करने आता है, आपको नहीं आता है ना, क्योंकि आप बनाए नहीं है तो आपको कैसे आएगा करने। उसका पार्ट आपके पास रहता है, सॉकर खराब हो गया, लीक हो गया, अपने से लगा दीजिएगा, शोरूम में जाके ही लगवाइएगा। तो इंडिया को पता है कि रशिया के खिलाफ बोले ना तो ये जो 75% हमारा जो डिफेंस इक्विपमेंट है डॉर्मेंट पड़ा का पड़ा रह जाएगा, रखले रह जाएगा सबका सब। सर्विसिंग करने के लिए बोलेंगे पुतिन साहब थोड़ा सर्विसिंग कर दीजिए सर, ये मेरा इक्विपमेंट खराब हो गया, फोन काट देगा। इसीलिए नहीं बोले हम लोग। क्या लगता है दोस्त हैं रशिया के? और जयशंकर जी को नहीं पता है कि रशिया चाइना के ज्यादा करीब है। सब सेल्फ इंटरेस्ट का गेम है बाबू भैया, सब सेल्फ इंटरेस्ट है, ठीक है ना। समझ में आया ये बात आप लोगों को? तो क्योंकि सेल्फ इंटरेस्ट से नेशन गाइडेड होते हैं तो क्यों मदद करेगा एक दूसरे का, क्यों लेगा साइड? तो इसीलिए ये कलेक्टिव सिक्योरिटी अपने आप में फ्लॉड कॉन्सेप्ट है। इसीलिए अपना हाथ जगन्नाथ है रियलिज्म के अनुसार। सेल्फ हेल्प इज इंपॉर्टेंट. अपना मदद आपको खुद ही करना है, आपको कोई मदद नहीं करेगा, कोई धरती पे नहीं मदद करेगा। जैसे आपका कोई मदद नहीं करेगा, कोई देश का भी कोई मदद नहीं करेगा। और मदद करेगा तो अपना स्वार्थ देखकर, ऐसे फोकट में कोई किसी का नहीं मदद करता, पांच रुपए का भी। ध्यान रखिएगा इस बात को। रियलिज्म जो है ये जिंदगी के लिए भी इंपॉर्टेंट है। ओके, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अब मॉर्गेनथाउ ने ये कॉन्सेप्ट समझाया है, ये स्टेटमेंट देकर उन्होंने ही ये सब पूरा का पूरा जो है प्रवचन दिया था, जो कि मैंने अभी आपके समक्ष पेश किया है। मॉर्गेनथाउ ने ही प्रवचन दिया कि देख भाई, कॉमन सेंस लगा ले, नेशनल इंटरेस्ट से गाइडेड जब होते हैं कंट्रीज तो क्यों मदद करेगा कोई इंडिया का आके? एग्जाम्पल में जैसा कि मैंने दिया अंठानवे क्यों इंडिया की तरफ से जाएंगे? तो ये इम्प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट है, यूटोपियन कॉन्सेप्ट है, सेल्फ हेल्प इंपॉर्टेंट होता है। तो मॉर्गेनथाउ ने भले ही कलेक्टिव सिक्योरिटी को समझाया हो, एक्सप्लेन किया हो, ये स्टेटमेंट दिया हो one for all and all for one, लेकिन मॉर्गेनथाउ ने कभी भी कलेक्टिव सिक्योरिटी का समर्थन नहीं किया, क्योंकि रियलिस्ट लोग जो हैं वो कलेक्टिव सिक्योरिटी का समर्थन नहीं करते, क्योंकि रियलिस्ट लोग मानते हैं कि देश जो है वो सेल्फ इंटरेस्ट से गाइडेड होता है, उसका सबसे बड़ा सेल्फ इंटरेस्ट है सर्वाइवल, सिक्योरिटी, सेल्फ हेल्प उसको करना पड़ेगा अपने लिए, और भी तमाम चीजें जो कि हम लोग डिस्कस करेंगे। तो समझ में आया? तो ये जो कलेक्टिव सिक्योरिटी का कॉन्सेप्ट है, मैं एक अंतिम चीज बताकर क्लास एंड कर दूंगा, चिंता मत कीजिए, दस मिनट और लेंगे ताकि आगे से हम एक बेस बना दें, आगे हम कंटिन्यू करें कल से। कॉन्सेप्ट समझा रहे हैं इसीलिए। तो ये सब तो रियलिस्ट स्कूल ऑफ थॉट है। अब यहाँ पे देखिए, अच्छा आपको क्या लगता है ये रियलिज्म आज भी काम कर रहा है कि नहीं काम कर रहा है? ऐसा ही है कि नहीं अभी भी दुनिया, कि नहीं है? जैसा कि मैंने आपको डिफाइन किया अभी, मतलब रियलिज्म जो है वो इंपीरिसिज्म पर बेस्ड है, क्या है उसके बारे में बात करता है। ऐसा ही दुनिया चलता है, है ना, ऐसा ही दुनिया चलता है। लेकिन एक और आपका कॉन्सेप्ट है जिसको हम लोग कहते हैं लिबरलिज्म, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में उदारवाद, लिबरलिज्म। और लिबरलिज्म का कॉन्सेप्ट किसने दिया है? तो बहुत लोगों ने दिया है, पर इसके सबसे इंपॉर्टेंट थिंकर यही भाई साहब है, Woodrow Wilson. Woodrow Wilson, liberalism का कॉन्सेप्ट। वुड्रो विल्सन और तमाम जो इनके साथी थे, ये इस पर तो फोकस ही नहीं कर रहे हैं कि सिचुएशन है क्या। ये लोग इतने ऑब्सेस्ड हैं, ये लोग अब उस समय के सिचुएशन को, वर्ल्ड वॉर वन के बाद के सिचुएशन को चेंज करना चाहते हैं। बस इन लोग यही चाहते हैं कि युद्ध ना हो भविष्य में, और युद्ध को रोकने के लिए ये लोग बात कर रहे हैं कि क्या होना चाहिए। क्या होना चाहिए मतलब नॉर्मेटिविज्म, नॉर जो है नॉर्मेटिव अप्रोच की बात कर रहे हैं ये लोग। इंपीरिकल अप्रोच क्या होता है, जहां हम लोग बात करते हैं क्या है, अभी क्या है। तो क्या है तो देश स्वार्थी, नेशनल इंटरेस्ट से गाइडेड, अपने सुरक्षा के लिए चिंतित, ये है। होना क्या चाहिए? होना चाहिए आपस में देश कॉपरेट करें, एक दूसरे से लड़ाई ना करें, ये सब ऑब्सेशन है। ऑब्सेशन है, किसका ऑब्सेशन है? वुड्रो विल्सन का ऑब्सेशन है। और वुड्रो विल्सन ने यहीं से लिबरलिज्म का शुरुआत किया। तो लिबरलिज्म जो है इंटरनेशनल रिलेशन में प्रथम विश्व युद्ध के बाद आता है, और रियलिज्म तो बहुत पहले से है। ऐसा नहीं कि लिबरलिज्म पहले नहीं था, बट यहाँ थोड़ा सा डोमिनेट करता है। लिबरलिज्म का मानना क्या है कि जो कंट्रीज होते हैं ना, आपस में कॉपरेट करते हैं। देखिए लिबरलिज्म का क्या मानना है थोड़ा सा हम बता देते हैं। अच्छा, लिबरलिज्म किससे इंस्पायर होकर लिया गया होगा जी? अगर हॉब्स और मैकियावेली से रियल अगर है रियलिज्म लिया हुआ, तो लिबरलिज्म किससे इंस्पायर होकर लिया गया होगा?
Locke Locke.
Lock से, है ना?
Sir John Locke.
हाँ, जॉन लॉक से इंस्पायर होकर, बिल्कुल सही बात। तो लॉक से इंस्पायर होकर इन्होंने लिबरलिज्म लिया।
लॉक भी है ना, ये भी नॉर्मेटिव टाइप का बंदा है। हाँ, लेकिन लॉक के बारे में एक चीज ध्यान रखिएगा, लॉक को हम लोग इंपीरिकल इसलिए मानते हैं क्योंकि लॉक ने एक तबुला रसा थ्योरी दिया था। तबुला रसा ध्यान में रखिएगा। तबुला रसा क्या होता है मेरे भाई? तबुला, हम, हाँ हाँ बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, हाँ बिल्कुल सही, वेरी गुड, राइट।
Blankness of mind. Blank.
तो तबुला रसा क्या कहता है, जैसे पहले एरिस्टोटल और प्लेटो मानते थे ना कि मनुष्य पैदा होते के साथ ज्ञानी हो जाता है, ज्ञान तो मनुष्य के अंदर भरा हुआ है, जन्म के साथ मनुष्य में ज्ञान होता है, मतलब इंसान माँ माँ के पेट से निकला तो उसी समय से आइंस्टाइन रहता है, ज्ञान अंदर में ही होता है, कोई उसको सिखाता उखाता नहीं है। So Aristotle, Plato, Socrates, all the ancient Greek thinkers, they were talking about innate knowledge, innate knowledge, the inherent knowledge, right? पर हॉब्स और लॉक ने इस चीज को रिजेक्ट कर दिया। Hobbes was the first thinker who rejected Plato and Aristotle. Aristotle और प्लेटो को रिजेक्ट करने वाले पहले थिंकर हॉब्स बने, पहले मॉडर्न थिंकर जिन्होंने हॉब्स और लॉक को रिजेक्ट कर दिया कि पागलपन की बात करते हैं ये लोग, बिल्कुल ठीक नहीं बोल रहे हैं। हॉब्स ने ऐसा किया। तबुला रसा थ्योरी कहता है कि एक मनुष्य जो है ना, जब जन्म लेता है वो कोरे कागज की तरह होता है। A person who is born is like a white sheet of paper, a blank sheet of paper. और उसका जो नॉलेज है ना वो एक्सपीरियंस से गेन होता है। आप उसमें ब्लैंक शीट में अपने एक्सपीरियंस लिखते हैं, जिसका जिस प्रकार का एक्सपीरियंस होगा उसको उस प्रकार का नॉलेज प्राप्त होगा। तो तबुला रसा थ्योरी इंपीरिकल नॉलेज की बात करता है कि हम लोग एक्सपीरियंस और अनुभवों से सीखते हैं। तो यहाँ इंपीरिकल है लॉक, लेकिन लॉक बहुत चीजों में हमें नॉर्मेटिव भी जो है नजर आएगा। कहाँ नॉर्मेटिव नजर आएगा लॉक? लॉक कहता है कि मनुष्य बहुत अच्छे लोग होते हैं, मनुष्य लविंग होते हैं, काइंड होते हैं, एक दूसरे के साथ कॉपरेट करते हैं, ऐसा लॉक का मानना है। कहता है कि स्टेट ऑफ नेचर में युद्ध नहीं होता, जैसे कि हॉब्स कह रहे हैं। स्टेट ऑफ नेचर को हॉब्स ने कैसे डिफाइन किया कि everyone is at war with everyone, हर एक व्यक्ति एक दूसरे से लड़ाई कर रहा है स्टेट ऑफ नेचर में, और उनको रोकने वाला कोई नहीं है। क्यों? क्योंकि वहां एनार्की है। लॉक ने कहा हाँ मानते हैं एनार्की है। एनार्की का मतलब कोई सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं है, कोई सरकारें नहीं है, कोई पॉलिटिकल अथॉरिटी नहीं है, एनार्की तो है, लेकिन लोग कैसे हैं? लोगों के बीच में म्यूचुअल असिस्टेंस जो है ये देखने को मिलता है, लोग एक दूसरे की मदद करते हैं। समझ में आया बात? लॉक कहते हैं the individuals are loving, kind and the state of nature is the state of mutual assistance. आपस में एक दूसरे को कॉपरेट करते हैं। यही लॉक का कॉन्सेप्ट जो है दोबारा से वुड्रो विल्सन ध्यान की स्थिति में बैठते हैं और पूरा एकदम गांधीयन बन के, गांधी जी मेरा फेवरेट अलग बात है, लेकिन कहीं कहीं गांधी जी काम नहीं आएंगे। अब कोई आपको गोली लेके मारने दौड़ाएगा तो क्या बोलिएगा कि एक सीना में इधर मारो, एक राइट में मारो। गांधी जी को थप्पड़ मारता था ना, तो गांधी जी बोलते थे दूसरा वाला आगे कर दो, गोली मारेगा तो नहीं ना काम चलेगा, गोली मारेगा तो भागना पड़ेगा, नहीं तो उसको गोली मारना पड़ेगा। ऐसे तो नहीं कर सकते ना कि हम अहिंसक आदमी हैं, पहले यहाँ गोली मारिए, पहले यहाँ गोली मारिए। ये भी नहीं कह सकते कि कोई अगर बाएं सीने पर गोली मारे तो दाएं सीना आगे कर देना चाहिए, ऐसा तो नहीं कर सकते ना। तो इसी तरह से वुड्रो विल्सन जो है महान समाधि में गए होंगे, कहते कि जैसा लॉक ने कहा था, इंडिविजुअल्स आर लविंग, इंडिविजुअल्स जो है वो काइंड होते हैं। इसी तरह से जो है ना, अच्छा एक राज्य कैसे बना है, what is a state? State is nothing but the sum of all the individual. Bharat क्या है? भारत में लोग ही तो रहते हैं ना, लोगों से ही तो भारत बना है। भारत जो है अपने आप में तो अब्स्ट्रैक्ट है, इंडिया, लोग ही ना भारत बनाते हैं। तो बोला वुड्रो विल्सन ने कि देश तो लोगों के द्वारा ही बना रहता है, और देश जो है, देश के जो लोग होते हैं वो बहुत आपस में म्यूचुअल असिस्टेंस दिखाते हैं, आपस में काइंड लविंग होते हैं। तो क्योंकि देश जो है वो आपका लोगों का ही एक बड़ा मैनिफेस्टेशन है, एक बड़ा रूप है, जैसा कि प्लेटो कहता है that state is the individual writ large. इसी तरह से देश भी आपस में कॉपरेट करेंगे, आपस में एक दूसरे की मदद करेंगे। क्या होना चाहिए तो देश आपस में एक दूसरे की मदद करेंगे, इस पे ध्यान नहीं दे रहा है विल्सन की क्या होता है अभी, ये बोल रहा है क्या होना चाहिए फ्यूचर में, तो आपस में कॉपरेट करेंगे कंट्रीज आपस में, राइट। दूसरा बात, सब देश डेमोक्रेसीज बन जाएंगे, फ्री ट्रेड प्रमोट करेंगे, यही सब चीजें विल्सन साहब जो हैं वो बताते हैं। और विल्सन साहब का ऑब्सेशन कहता है कि लिबरलिज्म आ जाए। विल्सन साहब कहते हैं कि एनार्की तो है, पर इस एनार्की को हम लोग पूरे तरह से समाप्त कर सकते हैं, माने एनार्की को कम कर सकते हैं, यहां तक नहीं बोला। इतने ऑप्टिमिस्टिक आदमी थे, इतने आशावादी थे कि मतलब हम क्या बताएं, वो मुर्दा को जिंदा कर दें, इतना उनमें आस था। कहा उन्होंने कि एनार्की तो हम खत्म कर सकते हैं। तो उनसे पूछा गया कैसे कीजिएगा खत्म मालिक, तो हम लोग लीग ऑफ नेशन की स्थापना बनाएंगे। लीग ऑफ नेशन एक कॉमन प्लेटफॉर्म होगा जहां लोग अपने प्रॉब्लम्स को डिस्कस करेंगे और डिस्कस करके सॉल्यूशन निकाल लेंगे और आपस में कॉपरेट करेंगे, अच्छे लोग हैं सबके सब, तो लड़ाई होगी ही नहीं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, ठीक बोल रहे हैं आप, लड़ाई कैसे होगी, है ना। तो लीग ऑफ नेशन बना भी, हम लोग लिबरलिज्म पूरा डिटेल में पढ़ेंगे, हम थोड़ा एक बेस बना दे रहे हैं। आखिर हम लोग लिबरलिज्म आपको पढ़ाना शुरू किए तो मैंने आया कैसे, अब अचानक से लिबरलिज्म ही और रियलिज्म पढ़ाना शुरू कर दिया मॉर्गेनथाउ, तो हो गया काम, फिर समझ नहीं पाएगा, और समझ जाएगा तो समझा नहीं पाएगा किसी को।
कहाँ लिखे हैं? अच्छा चलिए छोड़िए, यहाँ तक समझ में आ गया। तो लिबरलिज्म जो है ये डोमिनेंट रहा, लिबरलिज्म जो है 1939 तक डोमिनेंट रहा 1919 से, क्योंकि यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलता है, ये टाइम पीरियड के बीच में युद्ध होता है क्या? इसके बीच में इसको कहा क्या जाता है? इसके बारे में एक बुक भी लिखते हैं, कौन लिखते हैं बताइए?
Interwar period.
Inter war period. और बुक कौन लिखते हैं सुनील, इसके बारे में आप बताइए। Twenty year crisis, twenty year crisis किसका बुक है? ये तो बड़ा आसान है, ई एच कार का,
Yes sir.
ई एच कार है ना, ट्वेंटी ईयर क्राइसिस। इसमें भी प्रॉब्लम्स होते रहते हैं। अब ई एच कार बताते हैं, अब यहाँ पर लिबरलिज्म की वाहवाही होती है बहुत ज्यादा, है ना, लिबरलिज्म यहाँ पे डोमिनेंट रहता है। छोटे मोटे छीट फूट युद्ध आपको देखने को मिलेंगे, पर कुल मिलाकर कोई बड़ा युद्ध नहीं होता है। वुड्रो विल्सन की वाह वाही होती है, वाह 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 वुड्रो विल्सन बहुत बढ़िया, लीग ऑफ नेशन सही से काम कर रहा है। बीच में से प्रॉब्लम चलता है, लीग ऑफ नेशन ठीक से काम किया, लिबरलिज्म जो है वो ठीक से काम। अच्छा आप ये बताइए ना कि यहाँ पे जो ओल्ड वर्ल्ड ऑर्डर की हमने बात की वो किस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है, रियलिज्म पर कि लिबरलिज्म पर? ये जो हमने बताया आपको, यूरोपियन पावर कॉन्स्टेंटली लड़ रहे हैं, balance of power common sense है, ये सब जो चीजें बताया, बिल बिलियार्ड मॉडल के बारे में बताया मैंने, रियल तो रियलिज्म पर है बेस्ड। तो रियलिज्म पहले भी बहुत प्रभावी था, बीच में न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के माध्यम से वुड्रो विल्सन ने क्या क्रिएट करने की कोशिश किया, लिबरलिज्म के हेजेमनी को, उसके डोमिनेंस को क्रिएट करने का कोशिश किया। लेकिन इनफैक्ट 1937 से ही, 1937 में क्या होता है, बहुत लोग मानते हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध का शुरुआत 1937 से ही हो गया था, और बहुत लोग मानते हैं कि विश्व युद्ध का शुरुआत 1939 से हुआ। हम लोग 1939 लेंगे, राइट, 1939 से हम लोग क्या लेंगे, 1945, ये अपना रहेगा क्योंकि क्वेश्चन आएगा तो इसी को टिक करके आइएगा। पर 1937 में कौन सा अहम घटना घटता है? और हिटलर तो ऐसे भी कानूनी अपना करते रहता है, कभी राइनलैंड पर कब्जा कर लिया, और जब वो जाके पोलैंड पर डायरेक्ट हमला कर देता है ना सितंबर में जाके 1939 में, तो फिर फ्रांस और ब्रिटेन फिर लास्ट में चला जाता है, युद्ध में कूद जाता है, वर्ल्ड वॉर टू शुरू हो जाता है। पर 1937 में क्या हुआ, किस कंट्री ने किस कंट्री पर हमला किया, जो कि बहुत खौफनाक कंट्री था? जापान ने हमला किया। किस पर हमला किया? चाइना पर 1937 में। चाइना के किस क्षेत्र में हमला किया? मंचूरिया पर। तो 1937 पे कहाँ हमला होता है? मंचूरिया पर हमला होता है। मंचूरियन वार शुरू हो जाता है। और चाइना आज इतना ब्रूटल है ना, आपने देखा होगा ना, बहुत लोग इंसानियत खो देते हैं। बहुत लोग इंसानियत इसलिए खोते हैं क्योंकि उनको उस लायक बना दिया जाता है।
क्योंकि उनके इंसानियत को मार दिया जाता है, इसलिए इंसानियत खोते हैं। उनके साथ कुछ ऐसा घटना घटता है कि उनको इंसानियत से विश्वास उठ जाता है, इंसान रहते ही नहीं, ये दया कर्म ये भूल जाते हैं, नहीं समझ में आता उनको, उनको भगवान ये सब नहीं समझ में आने लगता है। घटनाएं हैं, एक्सपीरियंस है, तबुला रसा थ्योरी, जैसा आपका पेज पर लिखा जाएगा आपके ब्लैंक शीट पर आप बनेंगे उसी प्रकार से। मंचूरिया पर जब जापान का हमला हुआ ना, यहीं पे हम थोड़ा सा कहानी बता दे रहे हैं, इंटरेस्टिंग कहानी पांच मिनट में। अब हम जो आज हमको पढ़ाना था आज हम पढ़ा दिए हैं, ओके, ये हम एक बार फिर से डिस्कस करेंगे। ऐसे एक कहानी मजेदार सुनाते हैं आप लोगों को। अब यहाँ कल कल क्या बताएंगे, लिब-, लिबरलिज्म क्यों आया, वुडरो विल्सन के कारण, क्या कारण था कि वो जो है युद्ध उद्ध नहीं चाहता था, इस कारण से आया, तो इसलिए ध्यान में रखिएगा। और रियलिज्म तो हमेशा से अनंत काल से है ही, राइट। तो रियलिज्म लिबरलिज्म कल कंप्लीट करेंगे, ये कल का टॉपिक होगा, सॉरी कल का नहीं परसों का जब क्लास होगा तो, ओके। पर एक कहानी सुनाते हैं हम आपको थोड़ा सा, क्योंकि देखिए अभी जैसे आप विशाखा है ना, अभी कौन ले रहा है आईआर की क्लासेस, कौन करा रहे हैं अभी आईआर? आपने तो नहीं लिया ना international political, so understanding the political DU में? देखिए अभी आप लोगों का टाइम है, आप हाँ हाँ या या you are you are audible, please tell.
Sir, am I audible? Sir, इस बार मैंने लिया तो नहीं है सर, जैसे आपने गाइड किया था अ, तो अ, जो अंडरस्टैंडिंग आईआर का पेपर इस बार मेघा मैम, संजीव सर और नीता मैम पढ़ा रहे हैं।
हम्म हाँ वो तो हमेशा वही तीनों पढ़ाते हैं, पर वो लेना नहीं है, वो नहीं लेना है, ओके। वो उसमें मेरा सबसे कम मार्क्स था, अरे बाप रे बाप, वो पेपर हमको जीवन भर याद रहेगा, वो उसको छोड़ दीजिएगा। तो अभी मतलब आप लोग ना थोड़ा सोचना सीखिए, आप लोग अभी मास्टर्स के स्टूडेंट हैं, आप लोग कुछ अपना रिसर्च आर्टिकल लिखिए अभी से ही, मेनली जो बड़े-बड़े कॉलेजेस में है, ऑटोनोमस कॉलेजेस में, अच्छे अच्छे कॉलेजेस में, जैसे उदय शंकर है वो बीएचयू में है, उनका रिसर्च पब्लिश हो सकता है, वि-, जो है विशाखा का हो सकता है, आज जो आकांक्षा है उनका रिसर्च पब्लिश हो सकता है, क्योंकि प्रोफेसर का रिकमेंडेशन चाहिए। ऐसे अपने से लिख के सबमिट कीजिएगा तो पाँच सौ बार में एक हज़ार बार रिजेक्ट कर देगा, प्रोफेसर का साइन चाहिए उसमें। तो थोड़ा सा चीज़ों को एनालाइज करना सीखिए, है ना। बाद में नेट के बाद पीएचडी करिएगा, कर ही लीजिएगा, वैसे जरूरत नहीं है पर कर ही लीजिएगा, क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो थोड़ा सा एनालाइज करना सीखिए चीज़ों को। जैसे हम एक दो थ्योरी अपना बताते हैं जो मेरा पब्लिश हो रखा है, और कैसे सोचा कैसे जाता है। देखिए अब यहाँ पर थोड़ा सा सोचने की कोशिश कीजिए, अलग-अलग तरीके से हम लोग चीज़ों को सोच सकते हैं। जैसे इस कहानी के माध्यम से आप इंसाइट डेवलप करने का कोशिश कीजिए। मंचूरिया हमला करता है, सॉरी जापान हमला करता है मंचूरिया पर, जापान पर। अब इस हमला का प्रभाव क्या पड़ता है चाइना पर? जापानीज आर्मी जो था ना, दुनिया का सबसे ब्रूटल आर्मी था, दुनिया का सबसे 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 ब्रूटल आर्मी, उससे खतरनाक कोई आर्मी था ही नहीं धरती पर, सबसे ब्रूटल। जिंदा गाड़ दिया करते थे, जिंदा दफन करते थे चाइनीज को। इतने महिलाओं का रेप किया, इतने बच्चों को मारा, छोटे छोटे दो दो साल के बच्चों को गिनती ही नहीं है।
और उस समय सरकार किसकी थी? उस समय देखिए चाइना का इतिहास क्या है, इसको थोड़ा सा हम लोग समझते हैं। एक चाइना में रेवोल्यूशन होता है 1911 में। कब होता है रेवोल्यूशन? 1911 में, जिसको हम लोग जिनहाई रेवोल्यूशन कहते हैं। क्या कहते हैं हम लोग? जिनहाई रेवोल्यूशन। जिनहाई रेवोल्यूशन या हिंसाई रेवोल्यूशन, लाइक जिनहाई ही लिखने को मिलेगा ये। ये किसके लीडरशिप में होता है? सन यात सेन। सन यात सेन ये एक पार्टी है, कोमितोंग पार्टी, कोमितोंग, जिसको हम लोग नेशनलिस्ट पार्टी कहते हैं, उसका लीडर था ये, अमेरिका से पढ़ के आया था, नेशनलिस्ट पार्टी का लीडर है ना। अब ये कोमितोंग का लीडर सन यात सेन है, ये रेवोल्यूशन लीड करता है आ, उसी लेनिन की तरह, राइट। और यहाँ 1911 तक जो है वो क्विंग डायनेस्टी का आपका शासन था चाइना में। किसका शासन था? क्विंग डायनेस्टी का शासन था। मिंग चिंग चौमिन तौमिन वाला नाम रहता है ना, उसी तरह से है ये भी, क्विंग डायनेस्टी का शासन था। तो क्विंग डायनेस्टी का शासन खत्म कर देता है ये क्रांति से सन यात सेन, और वहां का लीडर बन जाता है। तो मतलब नेशनलिस्ट चाइना रहता है, राइट। और उसका नाम पड़ता है Republic of China, Republic of China नाम आता है इसका, इसको रिकॉग्नाइज किया जाता है, राइट। ये चीज आप ध्यान में रखिए और थोड़ा सा डीप में पढ़िए, ये WhatsApp यूनिवर्सिटी के भरोसे मत रहिए। और हिंदू बनिए, हिंदू बनिए, कट्टरता अपने अंदर से हटाइए। आप हिंदू है मुस्लिम है, कट्टरता जरूर हटाने का कोशिश कीजिए, एक नागरिक बनने का कोशिश कीजिए। हम खुद ब्राह्मण परिवार से बिलोंग करते हैं, सब रिचुअल को मानते हैं हम, लेकिन हम किसी के प्रति जो है कट्टरता का भाव नहीं रखते, ना जाति के आधार पर ना धर्म के आधार पर, ना ही रखना चाहिए। हम आपको अभी कारण बता रहे हैं चीजों का। तो ये आपका होता है जिंगहाई रेवोल्यूशन। सन यात सेन जीत जाता है, सन यात सेन जो है लीडर बन जाता है। अब मंचूरिया पर हुआ हमला। अब मंचूरिया पर हमला हुआ तो यहाँ पर ये जो नेशनलिस्ट पार्टी का जो आर्मी था ना, जैसे जैसे जापानीज आर्मी आगे बढ़ते जाता था वैसे वैसे लोग पीछे हटते जाता था, पीछे हटते जाता था। और एक बहुत खराब नीति का प्रयोग करके, जिसको हम लोग युद्ध में करते हैं, इसको हम लोग करते हैं scorch earth policy, S C R O A C H, scorched earth policy. इस पॉलिसी में क्या कर, हम लोग करते हैं कि मान लीजिए कि यहाँ पे हम, हमारा दुश्मन घुसा, यहाँ पे दुश्मन से हमारा पंगा हुआ, हम क्या किए, हम पीछे भाग गए। पर पीछे भागते समय हम क्या किए कि यहाँ का पुल तोड़ दिए, यहाँ का फसल जला दिए, यहाँ का कुआं तुआ में जहर डाल दिए, ताकि यहाँ पर अगर हमारा आर्मी, अगर दुश्मन आर्मी घुसे तो उसके लिए खाने के लिए कुछ ना बचे, उसके लिए कोई ब्रिज ना हो जिससे वो आगे बढ़ सके, उसके लिए कोई पानी का सुविधा ना हो, तो इसको हम लोग स्कॉच अर्थ पॉलिसी कहते हैं। तो यही जापानीज आर्मी अपना रहा था, पीछे भागते जा रहा था। अब पीछे भाग रहे हैं, यहाँ गांव होगा ना जी, यहाँ लोग रहते होंगे ना, तो आप अपने लोग को मरने के लिए छोड़ के जा रहे हैं। आपकी आर्मी डट के सामना नहीं कर रही है, भाग रही है पीछे।
और गांव के लोगों का क्या? गांव के लोग मर रहे हैं भाई। आएगी जापानीज आर्मी तो गुस्सा में जहर मिला दोगे, ये मिला दोगे, मार देगा वो लोग को। मारा, जिंदा जला दिया, दफना दिया जिंदा, इस तरह से करके। और आगे आ रहा है, भागते जा रहे हैं, भागते जा रहे हैं, पीछे नेशनलिस्ट आर्मी जो है वो। और उसी समय माओ सेतुंग जो है उसका राइज होता है। माओ सेतुंग अपना रेड गार्ड्स आर्मी बनाते हैं, लिबरेशन आर्मी, है ना, लिबरेशन आर्मी जो है वो अपना बनाते हैं। और वो छापा मार युद्ध शिवाजी जैसा करना शुरू करते हैं, जिसको हम लोग गोरिल्ला वॉरफेयर कहते हैं। और ये हराता है मंचूरिया को, फिर से वापस से स्वतंत्र कराता है। जापानीज सोल्जर को कौन हराता है? वो बंदा जो सरकार में नहीं था, वो बंदा जिसने अपने लिबरेशन आर्मी को खुद से बनाया, माओ सेतुंग ने। तो आप बताइए ना, किसके साथ सेंटीमेंट जाएगा चाइनीज लोगों का? उसके साथ जाएगा जिसने चाइनीज लोगों को मरने के लिए छोड़ दिया, कि उसके साथ जाएगा जो अपना जान का प्रवाह ना, मतलब जो है परवाह ना करके लड़ाई किया उन लोगों के लिए, कि उसके साथ कि जो पीछे भाग गए सब जला के, किसके साथ जाएगा? सेंटीमेंट माओ सेतुंग के साथ जाएगा। और इसीलिए जब वर्ल्ड वार खत्म हुआ 1945 में, तो ये लोग नेशनलिस्ट पार्टी वाला फिर लौट आ गया। इस समय तक लीडर चेंज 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 हो गया था। इस समय लीडर था Chiang Kai Shek, Chiang Kai Shek, right, Chiang Kai Shek. इस समय सन यात सेन नहीं था, मर गया होगा मे बी, पता नहीं क्या हुआ, लेकिन सन यात सेन नहीं था, इसका ही आपका सक्सेसर था शांग काई शेक। तो शांग काई शेक युद्ध उद्ध खत्म हो गया, हाँ हम तो यहाँ के लीडर है, हम आ गए, अब चलो अब शासन करेंगे। तो जनता बोला काहे का लीडर बे, तुम क्यों शासन करेगा हमारे ऊपर? जब हमारे ऊपर हमला हुआ तो तुम तो छोड़ के भाग गए हमको, तुम काहे का नेता, तुम काहे का सरकार, भागो यहां से। तो वहां पे सिविल वार शुरू हो जाता है, गृह युद्ध शुरू हो जाता है चाइना में, सिविल वार शुरू हो जाता है चाइना में। और जब सिविल वार शुरू हो जाता है चाइना में 1945 में, तो ये सिविल वार नेशनलिस्ट और कम्युनिस्ट के बीच में चलता है। अंतिम में क्योंकि कम्युनिस्ट के साथ आर्मी भी मजबूत थी, जिसने जापान को हरा दिया, आर्मी मजबूत होगा ही, और क्योंकि लोगों का साथ भी था, तो नेशनलिस्ट जो लोग हैं उनका हार होता है। और 1 अक्टूबर 1949 को जो है ये कम्युनिस्ट चाइना का स्थापना हो जाता है, सिविल वार खत्म होके। अब यहां से चाइना क्या सीखा? चाइना ने सीखा कि जो मेरे साथ जापानीज ने किया है ना, मेरे माँ बहनों का रेप किया, जिंदा जला दिया, क्योंकि हम कमजोर थे, हम इतना मजबूत बन के दिखाएंगे, इतना मजबूत बने बन के दिखाएंगे कि कोई माई का लाल आंख नहीं दिखाए हमको, और आंख दिखाए तो आंख काट ले हम उसका। और चाइना बन के दिखाया, किसी को औकात नहीं है चाइना को छूने की। और इतिहास से सीख कर बना है चाइना। और उन लोगों को बहुत दुख होता है भविष्य में जो इतिहास को भूल जाते हैं।
द्वितीय विश्व युद्ध हुआ, जर्मनी में चांसलर बना हिटलर, कब बना? 1933 में। ये सब कुछ कुछ मैं बातें बता रहा हूँ। 1933 में चांसलर बना, लड़ाई करके बना था, लोगों ने वोट दिया था उसको, लोगों ने वोट दिया था। किस नाम पर? बदला लेने के नाम पर। किससे बदला लेने के नाम पर? फ्रांस से बदला लेने के नाम पर। हिटलर के एजेंडा में कभी भी इंडस्ट्रियलाइजेशन, एम्प्लॉयमेंट था ही नहीं। आपको नहीं लगता है कि जितना हिटलर का गलती है उतना उस समय के बेवकूफ जनता का भी गलती है जिसने उस पागल को चुना, जिसने खत्म करके सब रख दिया? सोचिएगा इसके बारे में। हम लोग बहुत धन्य हैं, हमारी सरकार बहुत अच्छी है, क्योंकि हर एक साल दो करोड़ नौकरी मिल रहा है, पंद्रह लाख जॉब भी दे दे रहे हैं। अब हमारे यहाँ ऐसा कोई डिक्टेटर नहीं है। हम लोग बहुत फॉर्चुनेट है कि इंडिया में ऐसा नहीं हो रहा है। हम लोगों का जो है रैंक भी ठीक ठाक है, 145 रैंक है हमारा वर्ल्ड फ्रीडम इंडेक्स में, ठीक है। तो हम बहुत फॉर्चुनेट है, भगवान का धन्यवाद करते हैं कि मोदी जी जैसा प्रधानमंत्री मिला जिसको हम लोग दस बार वोट कर सकते हैं भविष्य में। ये तो हमारा खुशनसीबी है। लेकिन सोचिएगा कभी किसका गलती है आखिर? सिर्फ हिटलर का कि उसका भी गलती है जिसने ज्यूज में और जर्मन्स में लड़ाई करवा दिया कि ज्यूज खराब लोग हैं, उनको मारो, उनको मारो, उनको मारो। वो तो हम लोग बहुत खुशनसीब हैं कि यहाँ हिंदू मुस्लिम में एकता का बात किया जाता है, तो हम लोग का देश का जीत है, हम लोग बहुत खुशनसीब लोग हैं। पर भगवान ना करे कि हमारे साथ भी कभी ऐसा होने लगे कि नौकरी पर सरकार बात ना करे, कभी सरकार जो है हिंदू मुस्लिम को लड़वाना शुरू कर दे। भगवान ना करे ऐसा हो कभी भविष्य में। नहीं ही होगा जब तक मोदी और अमित शाह है, कभी नहीं होगा। तो अगला वोट तो 2024 में मोदी जी को ही देना है। सोचिएगा इसके बारे में। ठीक है, फिर ये चीज आप लोगों को समझ में आया और ये समझ में आया कि चाइना जो है कितना मजबूत बना। अब जहां तक एनालिसिस का बात है, कैसे हम लोग लिखते हैं चीजों को, कैसे हम लोग लिखते हैं चीजों को। ओके, एग्जाम्पल के तौर पर एक मेरा रेखा सक्सेना मैम के साथ पब्लिकेशन है, लाइक पब्लिश्ड है, thermo regulation of Indian federalism, ये मैंने आर्टिकल लिखा था। Thermo regulation of Indian federalism क्या है, सिंपल सा यही सुनिए। मैंने इंस्पायर कहाँ से हुआ इसके लिए, और भी हम कुछ बताने वाले थे आपको, नहीं इतना ही बताने वाले थे। देखिए, जो बीएचयू का स्टूडेंट है या विशाखा है, आकांक्षा है, आप लोग, आप लोग प्लीज आप लोग कुछ आर्टिकल वार्टिकल लिखिए मास्टर्स में, थोड़ा पीछे पीछे मैम को पकड़ के चलिए, थोड़ा टाइम निकालिए इन सब चीज़ों के लिए, फ्यूचर में बहुत काम देगा, आप बहुत आगे रहिएगा लोगों से। और जो छोटे मोटे कॉलेज में है बेचारे के पास ऑप्शन ही नहीं है तो क्या करेगा।
तो फेडरलिज्म जो है, इंडियन फेडरलिज्म, इसको मैंने बायोलॉजी से रिलेट किया। बायोलॉजी से कैसे रिलेट किया इसको देख लीजिए। ये मैंने ना एफ डब्ल्यू रिक्स से इंस्पायर हुआ था। लाइक एफ डब्ल्यू रिक्स, आप लोग बचपन में प्रिज्म के बारे में पढ़े होंगे। एफ डब्ल्यू रिक्स जो है अपना प्रिज्मेटिक सोसाइटी का मॉडल देता है ना, प्रिज्म से लाइट जो है पास होता है, ये सब चीज देता है। तो इंडियन फेडरलिज्म में, में हमने बायोलॉजी को लगाया, हमने वार्म ब्लडेड एनिमल लिया, वार्म ब्लडेड एनिमल, और बाद में ये आर्टिकल और ज्यादा रिलेवेंट हो गया जब मैंने लिखा उसके बाद। और cold blooded animal, cold blooded animal और वार्म ब्लडेड एनिमल क्या होता है मेरे भाई, किसी को कोई आइडिया थोड़ा बहुत? हम लोग क्या हैं, हम लोग कोल्ड ब्लडेड हैं कि वार्म ब्लडेड हैं, बताइए क्या है हम लोग? हम लोग हैं warm blooded animal. Warm blooded animal क्या होता है, जो समय के हिसाब से अपने बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट कर सके। गर्मी के दिनों में हमें पसीना आता है क्योंकि इवापोरेशन से हमारा शरीर ठंडा होता है, तो गर्मी के दिनों में हम पसीना छोड़ते हैं अपने शरीर को ठंडा रखने के लिए, और ठंडे के दिनों में ऐसा कुछ नहीं करते। तो हम लोग वार्म ब्लडेड एनिमल है। कोल्ड ब्लडेड एनिमल जो होता है उसके अंदर एबिलिटी नहीं होता है कि वो अपना टेम्परेचर रेगुलेट कर सके। वो गर्मी के दिन में गर्म हो जाएगा, ठंडा के दिन में ठंडा हो जाएगा। और जो कोल्ड ब्लडेड एनिमल होता है मेनली रेप्टाइल होता है, सांप हो गया, छिपकली हो गया। आप देखते हैं ठंडा के दिन में सांप वाप दिखता है जी, छिपकली दिखता है घर में? वो लोग हाइबरनेशन पर जाता है, चार महीने आराम से सोता है चुपचाप जाके, पोलर बेयर लोग। और ये मतलब जो भी आपके, सॉरी पोलर बेयर बोल रहे हैं, कोल्ड ब्लडेड एनिमल होते हैं। माने कोल्ड ब्लडेड एनिमल में ये क्षमता नहीं होती कि समय सिचुएशन के हिसाब से अपने आप को ढाल सके, और वार्म ब्लडेड एनिमल में क्षमता होती है कि वो समय और सिचुएशन के अनुसार अपने आप को ढाल सके। समझ में आया? इंडिया का फेडरलिज्म कैसा है? वार्म ब्लडेड एनिमल की तरह है कि अच्छा, ये जो आपका एबिलिटी होता है वार्म ब्लडेड एनिमल का अपने आप को ढालने का अपने वातावरण के हिसाब से, इसको हम लोग बोलते हैं थर्मो रेगुलेशन। क्या कहते हैं इसको? थर्मो रेगुलेशन, ठीक है ना। अब आप ये बताइए कि इंडिया में थर्मो रेगुलेशन कैपेसिटी है कि नहीं है? इंडिया क्या सिचुएशन के हिसाब से उसका फेडरलिज्म बदल जाता है कि नहीं बदलता है जी? What you think? सोचिए थोड़ा सा, थोड़ा तो पॉलिटी जानते होंगे ना आप लोग, ग्रेजुएट स्टूडेंट्स हैं, क्या लगता है आपको इंडिया के पास है थर्मो रेगुलेशन कैपेसिटी, है ना?
बिल्कुल है। क्यों? क्योंकि इमरजेंसी लगता है या स्टेट इमरजेंसी, नेशनल इमरजेंसी, तो सारा शक्ति किसके पास चला जाता है? केंद्र के पास चला जाता है, राज्यों की शक्ति छीन ली जाती है। अब अभी लॉकडाउन का जो पावर था, लॉकडाउन का जो पावर है आमतौर पर वो किसके साथ है? राज्यों के साथ है। पर हमने जैसे ही नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट लागू किया, ये लॉकडाउन का पावर किसके पास चला गया? केंद्र सरकार के पास। ममता बनर्जी मना कर रही थी लॉकडाउन लगाने से। आ, वो कौन थे? वो आपके वहाँ के चीफ मिनिस्टर आंध्र प्रदेश के चंद्रबाबू नायडू मना कर रहे थे लॉकडाउन से, नहीं लगाएंगे लॉकडाउन। मोदी जी ने कहा कैसे नहीं लगाओगे, एनडीपीएस किया, नेशनल जो है आपका एनडीपीएस बोल रहे हैं एक्ट, सॉरी वो तो ड्रग नारकोटिक्स से रिलेटेड है, national disaster management act को, हाँ उसको इन्वोक किया।
national डिजास्टर।
इन्वोक करते के साथ पावर लॉकडाउन का किसके पास चला गया? केंद्र सरकार के पास। अब ममता बनर्जी नहीं लगाएंगी ना लॉकडाउन, तो आर्टिकल 365 का इस्तेमाल करेंगे। आर्टिकल 365 क्या बोलता है? बोलता है कि केंद्र सरकार का निर्देश को पालन करना चाहिए राज्य सरकार को, और अगर राज्य सरकार केंद्र सरकार का निर्देश पालन नहीं करता है तो उसमें राष्ट्रपति शासन लगा देंगे। तो ममता बनर्जी का सरकार बर्खास्त करके राष्ट्रपति शासन लगा देते मोदी जी, तो डर से लगा दी लॉकडाउन, मोदी जी ही लगा दिए ऊपर से। समझ में आया? तो हम लोग का फेडरलिज्म जो है वो रेगुलेट कर जाता है। ये चीज समझ में आया? अब अमेरिका जो है, अमेरिका कोल्ड ब्लडेड एनिमल की तरह है। अमेरिका में ऐसा कोई सिचुएशन नहीं है जिसमें राज्यों की शक्ति केंद्र के पास चली जाए। अब अमेरिका में एक बार पूरा का पूरा लॉकडाउन पूरे देश में लगा नहीं। अमेरिका में मात्र 33 करोड़ आबादी है मेरे भाई, और अमेरिका हमसे कम से कम 3 4 5 गुना है लंबाई चौड़ाई में, क्षेत्रफल में। माने जो पॉपुलेशन डेंसिटी है, एक किलोमीटर एरिया में कितने लोग रहते हैं, अमेरिका में तो बहुत कम लोग रहते हैं। पर अमेरिका में कोविड का ज़्यादा केसेस हुआ, अमेरिका में ज़्यादा लोग मरे। क्यों? क्योंकि अमेरिका में एक बार में लॉकडाउन नहीं लगा। क्यों नहीं लगा? कि अमेरिका का गवर्नर लगाने के जो है राजी नहीं हुआ, और अमेरिका के गवर्नर को बाध्य भी नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? कि अमेरिका के संविधान में ऐसा कोई नियम ही नहीं है जिससे अमेरिका को हम लोग सीधे टर्न कर दें एक यूनिटरी कंट्री में। America can not thermoregulate itself, its federalism is static, Indian federalism is dynamic. तो ये बायोलॉजी से रिलेट करने हमको क्या कोई सपना में आके बताया था? नहीं बताया था ना, खुद ही सोचे होंगे, ठीक है ना। तो थोड़ा सा सोचा कीजिए विषयों के बारे में, क्योंकि अमेरिका में प्रोफेसर बनिएगा ना, बड़ा बड़ा जो प्रोफेसर जो रहता है वो लोग अगर रिसर्च नहीं करेगा ना तो लोग को भगा दिया जाता है। इंडिया में ऐसा नहीं होता है। इंडिया में प्रोफेसर एक बार आप लग गए, कैसा पढ़ा रहे हैं क्या पढ़ा रहे हैं कोई मतलब नहीं है। अमेरिका में ऐसा नहीं होता। अमेरिका में बहुत सारे इंडिया के प्रोफेसर हैं। जैसे आपने कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म पढ़ा होगा उपेंद्र बख्शी सर का सेमेस्टर वन में। Upendra Baxi was the professor of DU, Delhi University. Now he is in America.
नीरा चंदोक का भी मैम पढ़ाएंगे आप लोगों को कॉम्पेरेटिव पॉलिटिक्स में, अभी आप लोगों को विशाखा कौन पढ़ाती है, नसरीन मैम पढ़ाएंगे नीरा चंदोक का। तो Neera Chandhoke was the professor here, later on she became the professor in America. बहुत सारे, अतुल कोहली हो गए, बहुत सारे लोग, पार्थव चटर्जी थे एक टाइम में। तो सोचिए, थोड़ा सा सोचिए, कुछ अच्छा कीजिए। अगर इस क्षेत्र में आए हैं कुछ योगदान दें, कुछ अच्छी चीजों को सोचें, इसको हम मिटा देते हैं। I hope class पसंद आया होगा। I hope Hitler वाले के बारे में भी सोचिएगा। ओके, मिलते हैं अगले क्लास में परसों दिन। अगर कोई डाउट है तो पूछिए।
सर।
हम्म, हाँ हाँ बोलिए बोलिए मालिक।
जो जो अनार्की का कॉन्सेप्ट हॉब्स ने दिया है ना, वही हॉब्स को ही इंटरनेशनल लेवल पे भी कहेंगे कि हॉब्स ने अनार्की का कॉन्सेप्ट दिया है।
हाँ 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 हाँ, मतलब उसी से प्रभावित होकर लोगों ने लिया है। अगर आपको मिलाने दे देगा कि पावर का कॉन्सेप्ट कहाँ लिया गया रियलिज्म में, तो पावर के बारे में कौन बात करते हैं, मैकियावेली, तो दे देगा कि these are the concept of realism और ये कहाँ कहाँ से इन्फ्लुएंस हुआ है, है ना। तो पावर का कॉन्सेप्ट कहाँ से लिया गया, तो पावर मैकियावेली में लगा देंगे। नेशनल इंटरेस्ट का कॉन्सेप्ट कहाँ से लिया गया, तो मैकियावेली में लगा देंगे। अगर पूछा जाएगा एनार्की का कॉन्सेप्ट तो हॉब्स में लगा देंगे। पूछा जाएगा कि अलायंस का कॉन्सेप्ट कहाँ से लिया, तो थ्यूसीडिडस में लगा देंगे। ये सब हम कल आप लोगों को पढ़ाएंगे रियलिज्म में, है ना। तो ये सब प्रभावित है। मॉर्गनथाउ छह प्रिंसिपल दिया है ना, छह में अपना उसका एको प्रिंसिपल नहीं है। He just, you know what he did, he just amalgamated everything, he just combined everything, inspire होकर कुछ कौटिल्या से चुरा के, चुरा के नहीं बोलेंगे, कुछ मतलब पढ़ के थिंकर को, कुछ थ्यूसीडिडस, कुछ हॉब्स, कुछ मैकियावेली, उसका अपना कुछ भी दिया हुआ नहीं है, कुछ भी नहीं है अपना। तो मॉर्गनथाउ ने रियलिज्म के बारे में ऐसा नहीं कि रियलिज्म को उसने पहली बार बताया, मॉर्गनथाउ ने रियलिज्म को सिस्टमेटिक तरीके से समझाया है, दिया तो उसने कुछ भी नहीं है, क्योंकि जो वो बोलता है वो बहुत सारे थिंकर बहुत पहले से बोलते आए हैं, पर एक थिंकर सब मिला जुला के सब बात नहीं बोलता था, ये बात है। समझ में आया? I hope समझ में आ गया होगा। चलिए बहुत बढ़िया है, मिलते हैं कल आ, परसों के क्लास में। I hope आप लोगों को लेक्चर भी ठीक लगा होगा। सोचिएगा लास्ट में हम जितना चीज बताते हैं सोचिएगा उसके बारे में जरूर, ठीक है ना। Thank you, thank you सबको, सबको प्रणाम, आपको भी प्रणाम दीदी, सबको प्रणाम। Okay, welcome, welcome सबको वेलकम।
Thank you sir.
ओके, तो मिलते हैं परसों दिन के लेक्चर में। और क्विज प्लीज अटेम्प्ट कीजिएगा सबको, because whatever I taught till now I would be giving a quiz from this part only. Okay, and let's see how much you have learned and how much right you are answering. Okay, ठीक है, मिलते हैं। थैंक यू, थैंक यू सबको, थैंक यू सबको, प्रणाम आपका, आ, शुभ शुभ रात्रि सबको, ठीक है ना। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका।